नाम बनने में सालों लग जाते हैं, लेकिन आपने तो अपना बना बनाया नाम मैंने सुना बदल दिया।
एक ही चीज़ है जिसको आप चेंज करके लाइफ में कुछ भी हासिल कर सकते हैं, वो है आपके नेम के स्पेलिंग।
तो एक नंबर हम लोग काफ़ी सुना करते थे कि भाई ग्यारह रुपए का सगन हो, इक्यावन रुपए का हो, एक सौ एक का हो, ये लास्ट में एक ला करके थोड़ा उसको शुभ माना जाता है। सेलिब्रिटीज भी नाम बदल रहे हैं, क्या इससे गेम चेंज हो रहा है इन लोग का?
हंड्रेड परसेंट।
इस्लाम प्रैक्टिस करने वाले लोगों को देखूं तो वो 786 नंबर को बड़ा खास मानते हैं, तो इसके बारे में आपका कोई साइंस है जो आप ये क्यों ऐसा पुरानी मान्यता है या इसका आपकी Numerology से कोई लेना देना नहीं है? तो मोदी जी का सक्सेस गेट का क्या ये 8 से खुलता है उनका गेट?
नहीं, एट से नहीं खुलता है।
मैं योगी जी की कहानी देख रहा था, उसमें भी काफ़ी पाँच है। अच्छा, Rahul Gandhi जी का गेट क्यों बंद है?
मैं बताता हूँ Rahul Gandhi जी का गेट क्यों बंद है।
अगर नाम की स्पेलिंग चेंज कर लें Rahul Gandhi तो प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं।
Hundred percent
अभी donald trump और kamala harris लड़ रहे हैं इलेक्शन, तो आपको क्या लगता है ये 14 जून 1946 वाले आगे निकलेंगे donald trump?
clear hero will be Donald Trump.
प्रश्न ये है कि भाई सब पहले से ही तय है, तो फिर मैं भाग दौड़ क्यों करूं भाई, जो मिलना है मिल ही जाएगा। मैं काम करूं तो भी आना, नहीं करूं तो भी आना है। क्या मैं अपना भाग्य बदल सकता हूं? हाँ ना।
नहीं बदल सकते हैं आप।
तो भाई लोगों, पहले जब बच्चों का रिजल्ट आता था ना तो लोग पूछते थे कितने नंबर आए हैं, <laughs> लेकिन अब जब लाइफ में रिजल्ट नहीं मिलता है तो लोग कहते हैं मेरा नंबर कब आएगा। हाँ। नमस्कार, मैं doctor Vivek Bindra, founder and CEO Bada business dot com, the Vivek Bindra show में आपका स्वागत है। आज के जो मेरे गेस्ट हैं ये डेट बताकर थोड़ा फेट बता रहे थे। फेट मतलब आपका भाग्य। डेट के बारे में बात करते हैं। मैं बिजनेस के नंबर्स बढ़ाता हूँ, सबको मालूम है बिजनेस मतलब Bada Business. ये नंबर्स से कहते हैं कि बिजनेस बढ़ाते हैं, नंबर्स पे फोकस करते हैं। इंडिया के सबसे सफल न्यूमरोलॉजिस्ट, आज मैं थोड़ा उसमें गहराई में चर्चा करना चाहता हूँ। मिस्टर अरविंद सूद, आपका स्वागत है।
Thank you very much Vivek ji, thank you very much for this invitation. Believe me, trust me, it's a great honour, great pleasure to talk to you, great pleasure.
धन्यवाद अरविंद जी, आपका बहुत नाम सुना है हमने, आप Numerology में बहुत कमाल कर रहे हैं लोगों के साथ में। नाम बनने में सालों लग जाते हैं, आई मीन नाम बनता है एक बंदे का, है ना। अरविंद सूद एक नाम बन रहा है, बड़ा नाम Numerology में, लेकिन आपने तो अपना बना बनाया नाम मैंने सुना बदल दिया। अरविंद सूद से आपने अरवी एंड सूद कर दिया है, तो आपने एंड लगा दिया बीच में।
चलिए मैं आपके एक सवाल पूछता हूँ विवेक जी, राइट? अक्सर हमने सुना है नाम में क्या रखा है। मैं कहता हूँ नाम में बहुत कुछ रखा है, नाम के ही दाम है। आपका नाम है Dr Vivek Bindra, मैं आपको अशोक बिंद्रा बोलूँ आपको अच्छा भी नहीं लगेगा और आपको लगेगा कौन है यहाँ पर, या तो कोई अशोक बिंद्रा है नहीं। तो नाम जो है मैं बता दूँ ये बहुत ही एक पावरफुल स्टेटमेंट है और मैंने कहीं पढ़ा था, the most powerful sound to the ear of a person on this universe that is his own name. अपना नाम सबसे पावरफुल होता है, तो आप नहीं कह सकते कि नाम में क्या रखा है, पहला। दूसरा, नाम की जो पावर है Numerology के अंदर, मैं इसको ऐसे एक्सप्लेन करता हूँ विवेक जी, डेट ऑफ बर्थ तो कभी चेंज होगा नहीं, बन गया तो कभी चेंज नहीं कर सकते आप, उसकी कंपोजिशन कभी चेंज नहीं कर सकते। एक ही चीज़ है जिसको आप चेंज करके लाइफ में कुछ भी हासिल कर सकते हैं, वो है आपके नेम के स्पेलिंग। आप कभी भी उसको चेंज कर सकते हैं, राइट। जब मैं पैदा हुआ था तो मेरे पिताजी को तो Numerology नहीं आती थी, मेरी माताजी को तो Numerology नहीं आती थी, मुझे तो बिल्कुल नहीं आती थी। तो उन्होंने जब मेरा नाम रखा A R V I N D and S double O D, यही होना चाहिए था, यही रख दिया उन्होंने। तो मेरे नेम का जो टोटल है वो चार नंबर पे आता है, and four is a number of struggle, and incidentally I am also ruled by number four. मैं तेरह तारीख को पैदा हुआ था, तो आगे तेरह की भी बात करेंगे, आपकी तेरह को क्यों लकी मानते हैं। तो मैंने काफ़ी स्ट्रगल किया ज़िंदगी के अंदर, बिकॉज नंबर फोर के साथ जब आपकी नेम पावर फोर की जुड़ जाती है तो it gives you lot of hurdles, lot of speed breakers. मुझे पता ही नहीं था। जब मेरे पास ये विद्या आई, मैंने सीखी, तो मुझे पता चला कि मेरी जो लाइफ की स्ट्रगल है उसके अंदर काफ़ी बड़ा जो योगदान है वो मेरे नेम से आ रहा है, राइट। तो जब मैंने अपनी विद्या सीखी और अपने नेम को सबसे पहले चेंज किया, तो मुझे आज भी वो दिन याद है, बहुत से लोग मेरा मजाक उड़ाते थे कि ये नाम में कैसे उल्टा पुल्टा कर लिया है। अब मैं कैसे समझाऊं उनको कि मेरा नाम सही है, आपके नाम उल्टे पुल्टे, क्योंकि मैं अकेला खड़ा हूँ। और मैं कह सकता हूँ दिल पे हाथ रख के, जब से मैंने अपना नाम चेंज किया सन 2002 के आसपास, मेरी डेट ऑफ बर्थ विवेक जी बहुत ही एवरेज डेट ऑफ बर्थ है, बहुत ही एवरेज डेट ऑफ बर्थ, उसमें कोई भी ऐसा राजयोग नहीं है। बट मैं कह सकता हूँ कि जब से मैंने अपने नेम के स्पेलिंग को चेंज किया है, the height of success which I have gained into my life, I say fifty percent credit I give to my name spelling. So name spelling is very, very important, very, very important. You cannot ignore your name, name spelling. It's very important.
वही मैं देख रहा हूँ आजकल सेलिब्रिटीज़ भी नाम बदल रहे हैं। मैं देखा Rajkummar Rao ने एक एम ऐड कर दिया Rajkummar Rao में, एक Triptii Dimri हैं उन्होंने आई ऐड कर लिया अपने नाम के अंदर। इनफैक्ट Suniel Shetty, मैं भी उनसे रिसेंटली मिला तो उनका नाम बदला हुआ था। वो आयुष्मान खुराना ने भी कुछ चेंज किए हैं, उन्होंने भी एक एन और एक आर ऐड कर दिया है, या अजय देवगन ने भी मतलब देवगन में ए हटा दिया है। क्या इससे गेम चेंज हो रहा है इन लोग का?
100%, 100% yes.
Ajay Devgan पहले बहुत बड़े सुपरस्टार थे, अब तो थोड़ा सा कम हो गए। Suniel Shetty पहले बहुत बड़े सुपरस्टार थे, अब थोड़ा सा कम हो गए।
नहीं नहीं, मैं बताता हूँ, हम चीज़ों को ना मिक्सअप नहीं करेंगे। देखो, नाम के स्पेलिंग को जब हम चेंज करते हैं, ये ओवरऑल आपकी सक्सेस, आपकी पर्सनैलिटी, आपकी स्ट्रेंथ्स को बढ़ाता है। हम ये नहीं कह सकते कि आपने एक बार Name Change किया तो उसके बाद ज़िंदगी में कभी कुछ खराब होगा ही नहीं। That will be I think the wrong perspective to look at the things. हमें ये देखना है कि जब उन्होंने अपना Name Change किया था, क्या उसके बाद उन्होंने वो हाइट छुई या नहीं छुई। सदा तो रहने के लिए कोई आया नहीं यहाँ पर, जीत सदा नहीं होती, हार भी सदा नहीं होती, it is a phenomena. But overall जो नेम का स्पेलिंग अगर आप इनकी डेट ऑफ बर्थ के साथ देखें तो उन्होंने ज़िंदगी के अंदर अपनी जो सफलता देखी उसमें नेम का योगदान बहुत बड़ा था, बहुत ही बड़ा था।
तो आपके हिसाब से Shahrukh Khan, Salman Khan, रणवीर सिंह, विक्की कौशल, इनके नाम ठीक है?
Shahrukh Khan का मैं बता सकता हूँ, विक्की कौशल का मैंने कभी चेक नहीं किया है।
अब Shahrukh Khan का अगर आप डेट ऑफ बर्थ देखें, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, तो उसका ड्राइवर दो है, कंडक्टर सात है, यानी कि वो दो तारीख को पैदा होते हैं, डेट मंथ ईयर सबका टोटल करते हैं, वो नंबर सात पे आता है। एक ठीक ठाक सा कॉम्बिनेशन है। पर Shahrukh Khan को भी शायद पता नहीं है कि आज वो अगर Shahrukh Khan है, किंग खान है, तो वो क्यों है। Shahrukh Khan के नेम के टोटल को अगर आप करके देखेंगे, इट कम्स टू फोर्टी टू, छः नंबर पे आता है। छः नंबर किसका है? वीनस का नंबर है। वीनस किसको रिप्रेजेंट करता है? लग्जरी को, ग्लैमर को। छः नंबर रिप्रेजेंट करता है फिल्म इंडस्ट्री को। तो शायद Shahrukh Khan को भी पता नहीं कि बाय डिफॉल्ट उसका नाम छः पे आ रहा है तो कितना बड़ा उसका ये योगदान है। तो नाम की स्पेलिंग को आप इग्नोर विवेक जी नहीं कर सकते हैं।
हमारी ऑडियंस में कुछ लोग जानना चाहते हैं कि भाई उनके नाम की स्पेलिंग परफेक्ट है कि नहीं है, ख़राब है, क्या गड़बड़ है, उसका कोई अगर समराइज्ड सोल्यूशन अगर आप दे सके, कोई फ्रेमवर्क दे सके, फॉर्मूला दे सके।
देखिए उसका मैं, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैं एक काम करूंगा, मैं आपकी टीम को ए टू जेड की एक न्यूमेरिकल वैल्यू दे दूंगा। ए टू जेड की एक न्यूमेरिकल वैल्यू, जैसे ए वन आता है, बी टू आता है, सी थ्री आता है, डी फोर आता है, ई फाइव आता है, एफ एट आता है, एंड सो ऑन। जैसे आपका बिजनेस है Bada Business, ठीक है, तो आप B A D A business के जो भी उसके नीचे उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू डालिएगा, फिर देखिएगा वो कौन से नंबर पे आ रही है, और मैं आपको बता दूंगा क्या वो सही नंबर पे आ रही है। सही नंबर का मतलब आपकी डेट ऑफ बर्थ के साथ वो कितना सिंक कर रहा है। डॉक्टर विवेक बिंद्रा, मैंने तो टोटल नहीं किया अभी, लेकिन क्या विवेक बिंद्रा का टोटल अच्छे नंबर पे आ रहा है या नहीं आ रहा है? और अगर आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आ रहा तो और भी अच्छा हो सकता है।
तो आप एस्ट्रोलॉजी जोड़ के Numerology करते हो या आइसोलेशन में करते हो?
मेरे टीचर ने मेरे को एक ही बात बोली थी जिनसे मैंने ये विद्या सीखी, too much of mathematics spoil the calculation. Vivek ji, मैं कभी मल्टीपल चीज़ों के ऊपर फोकस नहीं किया है और ना कभी करूँगा। मेरी स्पेशलिटी दो ही चीज़ों के अंदर है, Numerology एंड वास्तु। तीसरी चीज़ मैंने ना की है ना मैं कभी करूँगा, क्योंकि एक जन्म में दो ही चीज़ों को अच्छे से सीख पाएँ या उसके अच्छे से स्टूडेंट बन पाए वो अपने में काफ़ी है। मुझे वास्तु में I was the first person in India who launch Vastu in the history of television in the year two thousand two.
वास्तु में भी किया आपने काम?
I was the first person in India. और मेरा पहला इश्क, पहली मोहब्बत वास्तु है।
वास्तु से कितने दिन में असर पड़ जाता है?
अब वास्तु में कितने दिन से असर पड़ जाता है ये
जैसे फॉर एग्जांपल हम होटल में जा रहे हैं, तीन रात के लिए रुके हैं वहाँ पे, तो वो भी वास्तु देख के कमरा देखना चाहिए या?
नहीं, नहीं, it is not that. Vastu में ऐसा नहीं होता कि रातों रात कुछ अच्छा हो गया, रातों रात ख़राब हो गया, आपने रूम का नंबर देख लिया, वास्तु देख लिया, मुझे नहीं, ऐसा नहीं होगा कभी भी। वास्तु का मतलब है वास प्लस तू, वास प्लस तू, जहाँ तू वास करता है। तो you need a longer stay. ऐसा नहीं कहूँगा कि एक रात रुके, दो रात रुके वास्तु में तो ऐसा कुछ अचानक हो जाएगा, ऐसा मेरा बिलीफ नहीं। You need a longer stay to observe the result, good and bad both.
कई लोग होते हैं जैसे उनकी ना, मैं देखता हूँ हेल्थ बहुत समय तक ख़राब ही रहती है, मतलब आए दिन कोई ना कोई बीमारी लगी रहती है उनको। और आपके पास भी आते होंगे ऐसे लोग। तो देखो यार, जैसे मेरे को भी स्टमक का प्रॉब्लम रहता है कई बारी, तो मेरे को एक बारी किसी एस्ट्रोलॉजर ने बोला था स्टमक का प्रॉब्लम हमेशा रहेगा। तो मेरी स्टमक की दो सर्जरीज हो चुकी हैं। एक सर्जरी हुई थी जब मैं पढ़ता था कॉलेज में, एक सर्जरी हुई थी मेरी अभी कुछ साल पहले। हाँ, तो मेरे को ट्यूबरक्लोसिस था इंटेस्टाइन में, तो ये भी कोई नंबर से रिलेटेड है?
देखिए, जहाँ तक हम बहुत स्पेसिफिक अगर बीमारी की बात करें, ट्यूबरक्लोसिस था, पेट की बीमारी थी, I think according to my knowledge and my observation it is more relevant to the vastu. Vastu के अंदर अगर मैं आपको अपना आपका घर देखूं, आपका फार्म हाउस देखूं, तो मैं पिन पॉइंट कर दूंगा कि सर आपके घर में, आपके ऑफिस में ये अगर पर्टिकुलर प्रॉब्लम होगी तो बॉडी के इस पार्ट में आपका प्रॉब्लम आएगी। एग्जाम्पल नो, सपोज आपके पेट में प्रॉब्लम है, राइट, तो मैं यहीं बैठ के बता सकता हूँ कि जहाँ आप लॉन्गर स्टे करते हैं या जहाँ आपने किया होगा उसके सेंटर के अंदर दोष होगा। आपकी बॉडी का क्या है centre? Your navel is your centre, it mean your stomach is here. इसका मतलब अगर आपके वहाँ पर कोई प्रॉब्लम सेंटर के अंदर होगी तो आपको वहाँ पर आने की प्रॉब्लम ज़्यादा होगी। So it is more relevant with the vastu.
पर अगर आम तौर पे लोगों को हेल्थ के इश्यूज रहते हैं तो आप क्या सजेस्ट करते हो?
मैं आपको तीन चीज़ें बताता हूँ। There is eight billion population across the world Vivek ji, right? Am I right?
ठीक है, ठीक है, ठीक, हाँ, पौने आठ सौ करोड़।
Eight billion, उस आठ सौ चलो मोटे तौर पर अगर पौने आठ सौ करोड़ मांगे, उसमें मैं, मैं भी आता हूँ, आप भी आते हैं, मोदी जी भी आते हैं, बिल गेट्स भी आते हैं, सारे उसी के अंदर आते हैं। I hope you will agree with me with with my one statement. आठ सौ करोड़ लोगों में सबकी तीन ही प्रॉब्लम है, तीन ही समस्याएं हैं और तीन ही एस्पिरेशंस हैं। चौथी है ही कोई नहीं, चौथी होती भी I will talk later on. पहला आदमी को क्या चाहिए? पैसा। दूसरा चाहिए हेल्थ और तीसरा चाहिए रिलेशनशिप। आप अपनी जितनी भी विचार हैं, जितनी भी प्रॉब्लम है, पेपर के ऊपर लिखिए, इसके अंदर ही होगा, चौथा कुछ होगा ही नहीं आपके पास। तो मैं तीनों चीज़ें आपको बता सकता हूँ कि किसी की भी डेट ऑफ बर्थ से आप करियर कैसे डिटेक्ट करेंगे, मनी सेक्टर कैसे डिटेक्ट करेंगे, उसका हेल्थ कैसे डिटेक्ट करेंगे और उसका रिलेशनशिप कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा कि हम आपके ऑडियंस को ये सिखाएं कि आप अपना बर्थ चार्ट कैसे बना सकते हैं, क्योंकि जब तक आप बर्थ चार्ट नहीं बनाओगे तो आपको कैसे पता चलेगा यार मेरी डेट ऑफ बर्थ की कॉन्फ़िगरेशन क्या है।
बर्थ चार्ट तो सबको एस्ट्रोलॉजी पे बनाना पड़ता है, वो वाला नहीं, कुछ अलग है, कोई नया तरीका है।
मैं मैं पाँच मिनट में सिखा दूंगा, विद इन फाइव मिनट्स अभी सिखा दूंगा पाँच मिनट में। तो सबसे पहले पेपर लीजिए, उसके ऊपर आपको नाम, अपना नाम लिखना है। जैसे आपका नाम है doctor
Vivek Bindra, V I V E K B I N D R A.
Okay, तो मैं आपके ऑडियंस को बोलूँगा सबसे पहले पेपर के ऊपर आप अपना नाम लिखिए, ओके। उसके
लिख लो भाई, सारे लोग लिख लो अपना अपना नाम, मेरे वाले पे ध्यान मत दो, अपने पे ध्यान लगाओ।
उसके नीचे लिखिए बर्थ चार्ट, करेक्ट। उसके नीचे नाइन बॉक्सेस बनाइए, राइट। मैं ये नाइन बॉक्सेस बना रहा हूँ। क्यों नाइन बॉक्सेस? बिकॉज नंबर ही एक से लेकर नौ तक है। जब नंबर एक से लेकर नौ तक है तो नाइन ही बॉक्सेस बनेंगे, ओके। अब बर्थ चार्ट बनाने से मुझे आप, आपकी डेट ऑफ बर्थ जाननी पड़ेगी। आप अपना डेट ऑफ बर्थ बताइए।
Fifth April zero five zero four nineteen eighty two,
Five zero four one nine eighty two, पाँच अप्रैल उन्नीस, पाँच अप्रैल उन्नीस सौ बयासी, करेक्ट।
नहीं zero five zero four nineteen eighty two, करेक्ट.
अब सबकी डेट ऑफ बर्थ के अंदर तीन एलिमेंट होंगे, डेट, मंथ और ईयर। तो पेपर के ऊपर मैं सब लोगों को बोलूँगा अपना डेट, मंथ एंड ईयर लिखिए। नाउ सबसे पहले आपका जो डेट है वो है पाँच तारीख, ठीक है। तो नाइन बॉक्सेस में जो सबसे मिडल का ब्लॉक है यहाँ पर मैं लिखूंगा पाँच। अब सवाल पैदा होता है यहीं पर पाँच क्यों लिखा, किसी और ब्लॉक में क्यों नहीं लिखा?
क्योंकि ये बीच में, अच्छा,
No no, there is a secret. इसके लिए रेफरेंस के तौर के ऊपर नंबर कौन से ब्लॉक में जाएंगे आपके, हम एक लोशु ग्रिड बनाना पड़ेगा। मैं बनाता हूँ लोशु ग्रिड रेफरेंस के तौर के ऊपर, बताता हूँ व्हाट इज लोशु ग्रिड. तो लोशु ग्रिड के अंदर हम देखेंगे ये एक ऐसा ग्रिड है जहां एक से लेकर नौ तक जितने भी नंबर हैं उनकी प्रॉपर प्लेसमेंट है। फर्स्ट वर्टिकल लाइन में four three eight, second vertical line nine five one, third vertical line two seven and six. Now एक से लेकर नौ तक जितने भी नंबर है वो लोशु ग्रिड के अंदर ऑलरेडी प्लेस है, राइट। लोशु ग्रिड बेसिकली क्या है, देयर वाज ए सेंट जिनका नाम था Lo Shu, he was a Chinese saint. उनका बहुत बड़ा एक कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है Numerology के अंदर, तो उन्होंने ये लोशु ग्रिड बनाया जिनके नाम से ये लोशु ग्रिड जाना जाता है। नाउ अब हमारे पास एक लोशु ग्रिड है, अब मैं इसको फॉलो करता जाऊंगा। एग्जाम्पल, अब आपकी बर्थ चार्ट में हमने पाँच का नंबर मिडल में इसलिए लिखा कि लोशु ग्रिड में नंबर पाँच सेंटर में आता है, वहां से रेफरेंस लिया, कॉपी किया और मैंने पेस्ट कर दिया। अब चलते हैं आपके मंथ की तरफ। मंथ है आपका जीरो फोर, तो ज़ीरो की कहीं पर भी कोई प्लेसमेंट नहीं होगी, वो मल्टीपल टाइम भी आ सकता है, दस तारीख को पैदा हुए, अक्टूबर में पैदा हुए, उन्नीस सौ अस्सी में पैदा हुए, हाँ, तो ज़ीरो को हम लोग क्या करेंगे, इग्नोर कर देंगे।
तो सीधा चार लिखेंगे,
अगला नंबर आता है चार।
तो पहले बॉक्स में आ जाएगा चार,
फर्स्ट वर्टिकल लाइन के पहले कॉलम के अंदर मैंने लिखा चार। क्यों? क्योंकि लोशु ग्रिड में चार का नंबर उसी ब्लॉक में आता है। नो थ्री इंस्ट्रक्शंस। पहला, डेट, मंथ एंड ईयर, जितने भी नंबर सीक्वेंस ऑर्डर के अंदर आ रहे हैं एक एक नंबर को उठाइए और बड़े प्यार से, क्योंकि नंबर बड़े नाजुक होते हैं <laughs> और आपकी डेट ऑफ बर्थ है, आप अपने नंबरों को ध्यान से नहीं उठाएंगे तो फिर कौन उठाएगा, राइट। तो एक एक नंबर को उठाइए, डेट मंथ ईयर का अपने उसी ब्लॉक में डालिए जहां उसको जाना है। रेफरेंस लीजिए लोशु ग्रिड से। जीरो की कहीं पर भी कोई प्लेसमेंट नहीं होगी, चाहे वो डेट में है, चाहे मंथ में है, चाहे ईयर में है। थर्ड, अगर आपके बर्थ चार्ट में कोई भी नंबर एक से ज़्यादा बार रिपीट हो जाता है तो उस नंबर को उसी ब्लॉक में बार बार लिखते चले जाइए। सपोज आप ग्यारह दिसंबर को पैदा हुए तो एक का अंक तीन बार आ गया, बाईस फरवरी को पैदा हुए तो दो का अंक तीन बार आ गया, एंड सो ऑन। तो जो नंबर रिपीट हो रहा है एक से ज़्यादा बार, उस नंबर को उसी ब्लॉक में डालते चले जाइए। सिंपल, लाउड एंड क्लियर। अब आपका मंथ हमने लिख लिया जीरो फोर। अब आता है नाइनटीन एटी टू। नाइनटीन एटी टू का पहला नंबर है वन।
नीचे वाले बीच में आ जाएगा।
लास्ट की हॉरिजेंटल लाइन मिडल कॉलम के अंदर मैंने लिख दिया वन। क्यों? क्योंकि लोशु ग्रिड में एक अंक यहाँ पर आता है। बस रेफरेंस लिया, कॉपी किया, पेस्ट। अगला नंबर आप, आपका आता है nine. First horizontal line middle column के अंदर नाइन, क्योंकि लोशु ग्रिड में नौ का नंबर यहीं पर आता है। अगला अंक आता है आपका आठ। First vertical line last column के अंदर मैंने लिख दिया आठ। क्यों? क्योंकि लोशु ग्रिड में आठ वहीं पर आता है। Last but not the least number two, ये मैंने लिख दिया number two. First horizontal horizontal line last column के अंदर। अब आपका बर्थ चार्ट के सारे नंबर आ गए हैं, लेकिन कहानी में ट्विस्ट है, पिक्चर अभी बाकी है। ओके, अब तीन तरह की मैं लॉटरी दिखाता हूं आपको। हर परमात्मा ने सबकी डेट ऑफ बर्थ के अंदर ना विवेक जी तीन लॉटरी डाली हुई है, किसी की एक भरी, किसी की दो, किसी की तीन और किसी की तीनों फुस। आपकी कितनी भरी है देख लेते हैं।
पहली लॉटरी होती है जिसको मैं बोलता हूँ D number, that is driver number. आपका ड्राइवर पाँच है, कहाँ से आया? आप पाँच तारीख को पैदा हुए तो आपका ड्राइवर पाँच हो गया। चौदह को पैदा होते तो भी पाँच था।
तेईस को होते तो भी।
मैं तेरह तारीख को पैदा हुआ तो मेरा चार हो गया, यानी कि जो आपकी पहली डेट है वो आपका ड्राइवर है। डबल डिजिट में है तो सिंगल कर लीजिए, सिंगल डिजिट में तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। दस को पैदा होते हैं तो वन, बीस को पैदा होते हैं दो, तीस को पैदा होते हैं तो तीन, ट्वेंटी एट को पैदा होते हैं तो ड्राइवर वन बन जाएगा। तीन लॉटरी निकालने लगा हूँ। अगली लॉटरी होती है जिसको बोलते हैं C number, that is a conductor number. वो है डेट, मंथ और ईयर, इन सब का टोटल करते हैं, देखते हैं। फिफ्थ अप्रैल नाइनटीन एटी टू, पाँच और चार नौ, नौ एक दस, दस नौ उन्नीस, उन्नीस और आठ सत्ताईस, सत्ताईस और दो उनतीस, उनतीस का मतलब हो गया two plus nine that is equal to eleven that is equal to two. गलती ना हो जाए दोबारा देख लेता हूँ। पाँच और चार नौ, नौ एक दस, दस नौ उन्नीस, उन्नीस और आठ सत्ताईस, सत्ताईस और दो उनतीस, आपका कंडक्टर नंबर हो गया दो। एक होता है वाइल्ड कार्ड एंट्री। अब राइट, वाइल्ड कार्ड एंट्री का नंबर निकलेगा। इंडियन आइडल में वाइल्ड कार्ड एंट्री आती है, फिर आप देखते होंगे बहुत से शोज़ के अंदर वाइल्ड कार्ड। अब एक वाइल्ड कार्ड एंट्री निकालते हैं, वो उसको बोलते हैं के नंबर, दैट इज़ ए कुआ नंबर। वो कैसे आएगा? 1982, सबसे पहले हमें क्या करना है, ईयर ऑफ बर्थ लिख लेना है, राइट। जो भी आपका ईयर ऑफ बर्थ है हम सबको टोटल करेंगे। 1982 का टोटल कीजिए, नौ एक दस, दस एक अठारह, अठारह और दो बीस का मतलब हो गया two plus zero that is equal to two. Now 1982 में मेल भी पैदा होंगे, फीमेल भी पैदा होंगे। अब आप एक मेल हैं तो अगर आपका जो भी ईयर ऑफ बर्थ है, जो भी उसका टोटल आ गया है, अगर आप मेल हैं तो उसको 11 में से माइनस कर दीजिए। ग्यारह माइनस दो that is equal to nine, तो फोर प्लस कर देंगे, four plus two that is equal to six. तो जो ईयर ऑफ बर्थ है उसका टोटल कीजिए, मेल है तो ग्यारह माइनस कर दीजिए, फीमेल है तो फोर प्लस कर दीजिए। अब आपका जो कुआँ नंबर है वो नंबर नौ निकल के आया है, करेक्ट। जो भी आपका ड्राइवर है, जो भी आपका कंडक्टर है, जो भी आपका कुआँ है, उसको बर्थ चार्ट में लिख दीजिए। ये मैंने आपका ड्राइवर लिख दिया, ये मैंने आपका कंडक्टर लिख दिया, ये मैंने आपका कुआँ नंबर लिख दिया।
अब लॉटरी भरी नहीं होने का और होने का क्या मतलब होता है?
नहीं, ऐसा कुछ, ऐसा कुछ उसमें फ़र्क नहीं पड़ रहा है, बट होती तो शायद आपकी कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो सकती थी।
अभी मेरे को कॉन्फ़िगरेशन चेंज करने की ज़रूरत नहीं है,
किसी को भी ज़रूरत नहीं है चेंज करने की, क्योंकि परमात्मा की बनाई हुई कॉन्फ़िगरेशन बेस्ट ही होती है, तो आपको कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, राइट। सो ये बर्थ चार्ट मैंने आपको बना दिया कि this is your birth chart. चलिए बात बड़ी लंबी हो जाएगी, मैं आपकी मेजर स्ट्रेंथ बता देता हूँ, राइट। एक बड़ी ज़बरदस्त गोल्डन स्टेटमेंट देता हूँ, राइट, मानना मत,
जान लेंगे।
जानना है। मैं बहुत ही एनवीएस हूँ आपसे एक चीज़ को लेकर, I am very envious to you. किसी भी इंसान की डेट ऑफ बर्थ के अंदर विवेक जी अगर ये लाइन पूरी हो जाए ना नाइन फाइव वन की, देखिए आपकी नाइन नौ पाँच एक की लाइन पूरी हो रही है। वाई आई एम एनवीएस, मेरे पास है नहीं ये लाइन। आठ लाइनें हैं, तीन वर्टिकल, तीन हॉरिजेंटल, दो, दो डायगोनल, सारी लाइनें इंपॉर्टेंट हैं, but the most favourite line of Arviend Sud that is a nine five one. First I don't have. Second, मैं आपको एक बहुत ही गोल्डन स्टेटमेंट देता हूँ, राइट। अगर किसी के नाइन फाइव वन की लाइन कंप्लीट हो जाए, इस लाइन को बोलते हैं सिंबल ऑफ सक्सेस।
ऐसा कभी नहीं होगा। आप हज़ारों लाखों करोड़ों लोगों को आप एनालिसिस कर लीजिए जो आपको जानते हैं। अगर किसी के बर्थ चार्ट में नौ पाँच एक आ जाए तो मैं गोल्डन स्टेटमेंट देता हूँ as a teacher, these people are fighter, fighter and fighter, never never succumb to the pressures. Bounce back करते हैं, बाउंस बैक करते हैं, बाउंस बैक करते हैं। हालात के सामने घुटने नहीं टेकते, हालात के घुटने टिकवा देते हैं, संघर्ष के घुटने टिकवा देंगे। And ultimately these are the people who are the true heroes, true victorious people into the life. So you have a great personality into this nine five one. Rajyoga की अगर बात करेंगे, मैं रुक नहीं पा रहा हूँ, बोल दूँ, I mean a flow.
हम्म जी जी।
राजयोग होते हैं तीन प्रकार के, चार पाँच छः की line you don't have. Second best राजयोग होता है two five eight, you have. Third राजयोग होता है nine five one. What a fantastic date of birth you have. You have two Rajyogas, two five eight and nine five one. शायद आपको पता भी नहीं होगा कि आज doctor Vivek Bindra doctor Vivek Bindra बने हैं तो क्यों बने हैं। मेरी दृष्टि से देखिएगा, अपनी दृष्टि से नहीं। तो मैं नाइन फाइव वन का आपको बताता हूँ, मैंने बोला टॉप हंड्रेड लिस्ट, राइट। अब आपको कुछ नाम बताता हूँ। हाथ कंगन को आरसी क्या, फिर पढ़े लिखे को फारसी क्या। नरेंद्र
आपने कहा भाई मेरी बात को मानो मत जानो।
जानो, करेक्ट।
हाँ, स्टाइल है आपका।
आप हर बात को शंका से देखते हैं। मैं आपको कुछ नाम बताता हूँ जो जीरो से हीरो बने हैं नौ पाँच एक में, राइट। नरेंद्र मोदी जी नौ पाँच एक, Shahrukh Khan नौ पाँच एक, Salman Khan नौ पाँच एक, सोनिया गांधी नौ पाँच एक।
वाह क्या बात है।
बहुत लंबी लिस्ट है मेरे पास। अगर आपके पास नौ पाँच एक आ जाए, आपको जीवन के अंदर सफल होना ही चाहिए। मैं ये नहीं कहूँगा होंगे, देर इज ए डिफरेंस, होंगे, होना चाहिए। और अगर आपके पास नौ पाँच एक की लाइन है और आप जीवन के अंदर सफल नहीं है, I will be slightly harsh and I always harsh on those people. If you have nine five one, you are not successful, I will say you have wasted your human birth and you are the biggest criminal on this earth. Because परमात्मा ने ये तीन हीरे डाले, आप कंकर समझ के रोज फेंक देंगे तो फिर परमात्मा करे तो क्या करे, डेट ऑफ बर्थ करे तो क्या करे।
वो ये अच्छा पार्ट तो मुझे अच्छा लगा काफ़ी, नाइन फाइव वन। और दूसरा एक और बताया आपने राजयोग, कौन सा था वो? फोर नहीं two five eight.
टू फाइव एट अगर वीकनेस टू फाइव एट का मतलब होता है इस लाइन को एक तो राजयोग बोलते हैं, दूसरा इस लाइन को बोलते हैं Vivek ji earth element.
Two five eight का क्या मीनिंग होता है?
Earth element का क्या मतलब कि बहुत ही अर्ली एज, बहुत अर्ली स्टेज के अंदर अगर स्ट्रगल भी करना पड़े तो ये लोग किराए के घरों में नहीं रहते, अपना घर बना लेते हैं, मल्टीपल घर बना लेते हैं। अब मैं आपको एक गोल्डन एडवाइस दे देता हूँ, हो सके तो उसकी फीस देना हो तो दे दीजिएगा, मैं डिनाई नहीं करूँगा, बिकॉज बहुत ही गोल्डन स्टेटमेंट दे रहा हूँ। दूँ आज के बाद एक मेरी एडवाइस को मानिएगा और उसके बाद जानना हो जाएगा। पैसे तो कहीं ना कहीं सब लोग इन्वेस्ट करते हैं, मैं भी करता हूँ, आप भी कभी करते होंगे। एक ही जगह पे पैसे इन्वेस्ट कीजिएगा और अगर आपके पैसे पाँच गुना, तीन गुना, दस गुना ना मल्टीप्लाई करें तो मैं आपकी पॉडकास्ट पे कहता हूँ कभी भी आके मेरा ऑफिस है जनकपुरी में, मेरे को गले से पकड़ लीजिएगा।
हाँ नहीं मैं, हाँ जी, मैं एक ही जगह इन्वेस्ट करता हूँ।
Whenever you have to invest, पहले मैं बताता हूँ, नहीं तो फिर मेरे को मज़ा नहीं आएगा।
हाँ जी, चलो ठीक है।
आप जब भी पैसा इन्वेस्ट करें सिर्फ और सिर्फ, ना लेफ्ट ना राइट, प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी और प्रॉपर्टी। अगर आप प्रॉपर्टी में पैसा लगाएंगे आपकी प्रॉपर्टी हमेशा फलेगी आपको और मल्टीपल फोल्ड हो जाएगी। अब आप कहाँ पैसा लगाते हैं बताइए?
मैं सारा अब लगाता हूँ Bada Business में, अपने बिजनेस में सारा पैसा लगाता हूँ कि बिजनेस को बड़ा करना है मेरे को, है ना।
वो तो अच्छी बात है, वो तो अच्छा है, वो तो अच्छा है, बट फिर भी कभी आपको इन्वेस्ट,
नहीं, ये बात सही है, मैंने शुरुआत से ही जैसे ही थोड़ा सा पैसा कमाना शुरू किया, बहुत जल्दी जल्दी मेरी प्रॉपर्टीज बिल्ड हो गई थी। तो ये बात आपने ठीक पकड़ी है।
अगर आपको पैसा मतलब आप Bada Business में लगाएं, that is perfect, that is your baby, you have to. But अगर आप प्रॉपर्टी में कभी इन्वेस्ट करेंगे ना Vivek ji, you will vouch for my statement.
ये भी मेरी प्रॉपर्टी है, Bada Business, ये प्रॉपर्टी है, मैं इसमें हाईएस्ट शेयर होल्डर हूँ, तो इसीलिए इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं।
Yes yes, you can do it. Yes.
मेरे मन में ना पाँच नंबर से, क्योंकि मेरा पाँच है, मैं योगी जी की कहानी देख रहा था, उसमें भी काफ़ी पाँच है, है कि नहीं। वो उनका डेट ऑफ बर्थ क्या है, एक तो पाँच जून का है उन्नीस सौ बहत्तर, और उनका पहले नाम था अजय मोहन बिष्ट। तो मैंने कैलकुलेट कराया, मैं कहा अरे आपसे मिलने से पहले थोड़ा गणित निकाल के दिखाओ, प्रधानमंत्री का, कोई पॉपुलर मुख्यमंत्री का, तो वो भी उनका पाँच निकला, जो उनका बचपन का नाम था। फिर बाद में वो महंत बन गए, गोरखनाथ, गोरख, गोरखनाथ मठ के महंत बन गए, तो वो भी जो है तेईस लेटर आया। वहाँ पे भी वो मार उन्नीस सौ अट्ठानवे में तेईस, उन्नीस सौ चौरानवे में जहाँ तक मुझे याद है, तेईस, तेईस तारीख को, तो वो भी पाँच हो गया। फिर मैं देख रहा था कि उनकी लोकसभा भी वो पाँच बार जीते। फिर मेरे को याद आता है कि Yogi Adityanath की लोकसभा में जो अटेंडेंस थी सेवेंटी सेवन परसेंट थी, तो सात और सात चौदह, एक और चार पाँच, वो भी पाँच हो गया। तो योगी जी ने दो सौ चौरासी सवाल पूछे लोकसभा में, दो सौ चौरासी सवाल का two plus eight plus four हो गया फोर्टीन, और वो भी पाँच हो गया। कमल की पार्टी से आते हैं, पर जो पाँच वाला पंजा दिखाते हैं आखिर के दूसरी पार्टी वाले, उनको वहाँ से नौ दो ग्यारह कर दिया उन्होंने। तो इनका पाँच का क्या इम्पैक्ट है, मतलब ऐसा इस पर भी कोई आपका साइंस है, स्टडी है?
देखिए, मैंने आपको पहले ही बोला था जब आपने पॉडकास्ट से शुरू किया था, मैंने पहले ही बोला था the most loved number and the most powerful number. Every number is very powerful, but since if I have to pick, I already said number five is the most powerful. उनका ड्राइवर ही पाँच है, आपका भी ड्राइवर पाँच है। जब ड्राइवर पाँच होता है तो आप देखोगे आपके इंसिडेंट्स, जितने भी इंसिडेंट होंगे वो हमेशा पाँच के इर्द गिर्द घूमेंगे, राइट। दूसरा आपने बोला उनकी डेट ऑफ बर्थ है फिफ्थ ऑफ जून नाइनटीन, अब उनकी डेट है fifth of June nineteen seventy two.
फिफ्थ ऑफ जून नाइनटीन सेवेंटी टू।
The most powerful number in anybody's date of birth is number five and number six. इनको बोलते हैं सोल नंबर्स। आपके बर्थ चार्ट में पाँच नंबर है लेकिन छः नंबर नहीं है, राइट। तो छः नंबर की कमी को पूरा करने के लिए मैंने आपको बोला था वो घड़ी पहनी। Now coming back to Yogi ji, अब उनका ड्राइवर ही पाँच है। जब ड्राइवर पाँच है तो हमेशा आप देखेंगे इनके लिए हमेशा नंबर पाँच लकी ही रहने वाला है। इसलिए आप देखेंगे इनका चाहे वो लोकसभा का परसेंटेज आया हो, सवाल पूछे हो, वो नंबर पाँच के इर्द गिर्द ही घूमते रहते हैं। सो आपको ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि आपकी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से कौन से ऐसे नंबर हैं जो एक मैग्नेटिक अट्रैक्शन की तरह चलते हैं आपके साथ। Sometime it is a good attraction, sometime it is a bad attraction. Look in my case, मेरा ड्राइवर चार है, but for me driver four and my lucky number can not be four. It's a fatal attraction, but it is not a good attraction. In your case your driver is five, your connector is two. For you number five is very good, but number six can be slightly better.
तो हम सात से आठ की तरफ बढ़ते हैं। हम, आ, ये नंबर का साइंस मैंने मोदी जी की लाइफ में देखा। वो देखा कि आठ नंबर आते ही मोदी जी का जन्म हुआ 1950 में September, तो सत्रह हो गया, एक और सात आठ हो गया। आगे हमने मोदी जी का आपने स्टडी किया हुआ है, लेकिन मैं आठ तारीख को कभी भूलता नहीं, जब शाम को आठ बजे announcement हुआ था।
डर ही लगता है <laughs> कि मोदी आठ बजे को क्या कर देंगे, आठ बजे डर ही लगता है।
डर लगता है आठ तारीख को शाम को आठ बजे आठ आठ तारीख को क्या करेंगे आठ बजे। PM Mudra Yojana इनकी काफ़ी पॉपुलर हुई, वो भी आठ तारीख को लॉन्च करी इन्होंने। इनका Digital India जो लॉन्च हुआ September 26 को, वो भी दो प्लस छः आठ हो गया। फिर जब पाकिस्तान पे एयर स्ट्राइक करी, वो भी छब्बीस तारीख को करी, टू प्लस सिक्स आठ हो गया। तो मोदी जी का सक्सेस गेट का क्या ये एट से खुलता है उनका गेट?
नहीं, एट से नहीं खुलता है।
हम्म।
अब मोदी जी की डेट ऑफ बर्थ है सेवनटीन ऑफ September 1950। अब सबसे बड़ी गलतफहमी पता क्या है सब लोगों को या मोदी जी को भी कि मेरा गेट आठ से खुलता है। गेट आठ से नहीं खुल रहा है, गेट कहीं और से खुल रहा है। मैं हमेशा कहता हूँ विवेक जी, कई बार ना ज़िंदगी में आपकी सफलता के पीछे कहाँ से सप्लाई आ रही हो ना, ये हमें पता नहीं होता, हम चौधरी बन जाते हैं, मैं ही मैं हूँ, ऐसा नहीं है। मोदी जी की डेट ऑफ बर्थ में अगर देखें six seventeen of September nineteen fifty, उनका ड्राइवर आठ है, सत्रह तारीख को पैदा हुए। डेट मंथ ईयर का टोटल कीजिए, आपको शायद ये नहीं पता उनका वो टोटल पाँच पे आता है। ड्राइवर आठ, कंडक्टर पाँच, one of the best combination. पाँच एक ऐसा नंबर है जो ज़िंदगी में अगर आ जाए तो आपको मैजिक क्रिएट करेगा। इनके कंडक्टर से आ रहा है और और मैजिक पता कहाँ से आ रहा है? मैंने आपको ए टू जेड की न्यूमेरिकल वैल्यू तो दे दी है ना। आप नरेंद्र मोदी ये पेपर के ऊपर लिखिए, इनके सारे अल्फ़ाबेट के नीचे न्यूमेरिकल वैल्यू डालिए, वो भी नंबर पाँच पे आता है। तो गेट आठ से नहीं खुल रहा, गेट इनके कंडक्टर पाँच से खुल रहा है और इनके नेम के स्पेलिंग पाँच से खुल रहा है। मैं आपको बता दूं तो असली गेट वहाँ से खुल रहा है। And five is a very powerful number. आप दुबई देखिए, टोटल पाँच पे आता है। अमूल सब जानते हैं, नंबर पाँच पे आता है। United State States of America number पाँच पे आता है। स्विट्जरलैंड नंबर पाँच पे आता है। इट मीन्स अगर आपका नेम का टोटल नंबर पाँच पे आ जाए या जो बाकी नंबर उसके साथ अगर आपका डेट ऑफ बर्थ सिंक कर जाए, you can create wonders. So that is a power of name spelling and that is a power of the number. So Modi ji का गेट आठ से नहीं खुल रहा।
अच्छा, Rahul Gandhi जी का गेट क्यों बंद है?
मैं बताता हूँ Rahul Gandhi जी का गेट क्यों बंद है। अब Rahul Gandhi का डेट ऑफ बर्थ इतना शानदार है कि आपको पता भी नहीं है।
अच्छा, फिर क्या वो हीरे वेस्ट कर रहे हैं?
Very powerful date of birth. हीरे वेस्ट कर रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ।
हाँ, फिर मैं आपकी बात को मान तो कैसे लूँ, मुझे लग रहा है अगर आ गए थे हीरे तो फिर चलने भी चाहिए थे।
हाँ, तो मानो मत, मैं बताता हूँ आपको, मानो मत जानो।
ठीक है,
Rahul Gandhi की डेट ऑफ बर्थ है उन्नीस जून उन्नीस सौ सत्तर।
हाँ जी।
Driver one conductor six, one of the best combination. Driver one मतलब सूर्य का नंबर, छः नंबर वीनस का, राजयोग। राजयोग तो है ही भैया, क्या अच्छे भोग हो रहे हैं, सब तो राजयोग है ये। बट कभी प्रधानमंत्री नहीं बने ना बनेंगे।
पैदल चलते जा रहे पूरे भारत में घूम रहे हैं। हाँ,
Rahul Gandhi डिस्प्ले कीजिएगा अपनी टीम को बोल के जरा इसको। राहुल का टोटल सत्रह पे आता है, गांधी का टोटल उन्नीस पे आता है। सत्रह और उन्नीस कितने हो गए? छत्तीस। मैं एज ए टीचर जब पढ़ाता हूँ कि छत्तीस का नंबर छत्तीस का आंकड़ा, अगर आपके नेम के स्पेलिंग आपके डेट ऑफ बर्थ के साथ सिंक नहीं किए तो आपको हीरो से ज़ीरो भी बना सकते हैं, और अरविंद सूद की तरह अगर नेम के स्पेलिंग करेक्ट के लिए तो ज़ीरो से हीरो भी बन सकते हैं। तो उनकी जो जो भी असफलता, मुझे नहीं पता this is a right word, hundred percent.
नाम में थोड़ा चेंज करना पड़ेगा उनके। राहुल जी देख रहे हो वीडियो तो मिल लो अरविंद सूद जी से।
राहुल का टोटल सत्रह पे, उन्नीस पे आता है गांधी, टोटल आता है छत्तीस। छत्तीस का मतलब हो गया थ्री और six, three is a Jupiter number, six is a Venus number, both are enemy to each other. और हम सबने सुना है छत्तीस का आंकड़ा, छत्तीस का आंकड़ा। So the problem is not in his date of birth, the problem is into the name, और history repeats itself. Sonia Gandhi चार पंचे का राजयोग आता है, नौ पाँचे की लाइन आती है, तो राजयोग तो मिला ही हुआ है, कहीं कोई कमी तो है नहीं। जिस दिन उनको ओथ लेनी थी, ओथ हुई नहीं शाम तक, कहानी बदल गई, मनमोहन सिंह जी आ गए, राइट। मैं आपको कारण बताता हूँ। सोनिया का टोटल भी सत्रह पे आता है और गांधी का टोटल तो उन्नीस पे आता है, वहाँ भी छत्तीस का आंकड़ा लगा हुआ है। सो अब आपको समझ आ गया नाम में क्या रखा है। तो कई बार क्या है, कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना, चाबी कहीं गुम हो गई, खोज कहीं और रहे हैं आप। तो डेट ऑफ बर्थ तो बिल्कुल परफेक्ट है, डेट ऑफ बर्थ में प्रॉब्लम नहीं है,
अगर नाम की स्पेलिंग चेंज कर लें Rahul Gandhi तो प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं।
मैं ऐसा तो नहीं कहूँगा बन सकते, बट जो हर्डल्स आ रही हैं वो चेंज हो सकती है, there can be lot of spur.
वैसे मैं राजयोग के बारे में अगर पूछूं आपसे कि ये तो हमें सबको पता है कि भाई वो सक्सेस के पीछे नहीं भागता, सक्सेस उसके पीछे भागती है जिसके पास राजयोग है। तो Numerology में राजयोग कैसे पता चलता है?
देखिए सबसे पहले ना राजयोग की परिभाषा क्या है मेरे शब्दों में, what I have defined, what I have learned. अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में राजयोग है तो सफलता इनके पीछे भागती है, ये सफलता के पीछे नहीं भागते, as you rightly said, right. Now तीन तरह के राजयोग हैं किसी की भी डेट ऑफ बर्थ के अंदर, तीन तरह के। पहला राजयोग होता है चार पाँच छः की लाइन। अगर आपके बर्थ चार्ट में चार पाँच छः ये तीनों नंबर आ जाएं, जीरो से हीरो बन जाता है आदमी, और बनना ही चाहिए। कुछ नाम भी बता दूंगा आपको मैं। चार पाँच छः की लाइन जिनके अंदर पूरी हो रही है, सोनिया गांधी के पूरी हो रही है, बाबा रामदेव को जानते ही होंगे आप, सिंपल सी पर्सनैलिटी, ज़्यादा एजुकेशन भी नहीं है, ऐसी कोई फिजिकल अपीयरेंस या कुछ ऐसा लंबा चौड़ा नहीं है। डेट ऑफ बर्थ में चार पाँच छः आता है। जॉनी लीवर का नाम सुना आपने, साधारण से एक्टर, चार पाँच छः की लाइन आती है। श्री श्री रविशंकर चार पाँच छः की लाइन आती है, अनिल कपूर के चार पाँच छः की लाइन आती है। There is a long list. So if you get this kind of Raj yoga तो सफलता आपके पीछे आती है। और ये जितने भी मैंने नाम विवेक जी बताए हैं, ये जीरो से हीरो एक ही जन्म में बने, बपौती में कुछ नहीं लेके आए थे। सेकंड राजयोग होता है जो आपके पास भी है, दो पाँच आठ की line, this is the second best line, आपके पास भी बैठा हुआ है राजयोग। तो अगर आपके पास दो पाँच आठ की लाइन आ जाए, आपको जीवन के अंदर सफल होना ही चाहिए, करेक्ट, जो कि आप हैं। शायद आपको भी नहीं पता कि इतने बड़े Dr Vivek Bindra का नाम कहाँ से जुड़ा है, मैं तो अपने पर्सपेक्टिव से देख रहा हूँ। दो पाँच आठ की लाइन आ रही है आपकी। तीसरा जो राजयोग होता है उसको हम बोलते हैं symbol of success, that is nine five one, you have that kind. अगर आपके पास ये तीनों में से कोई भी लाइन आ जाए,
तो आपकी सफलता के चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे।
बहुत बढ़ जाते हैं। और मैं बहुत ही हार्श इस मामले में, बहुत से लोगों को मैं विवेक जी जानता हूँ जिनकी मैं डेट ऑफ बर्थ पर्सनली देखता हूँ। You have four five six, you have two five eight, you have nine five one, but people are struggling, they are not successful. Why? There are two reasons. पहला, या तो नेम के स्पेलिंग खराब आ जाते हैं, या प्रोफेशनली वो लाइन नहीं है, right. I have travelled almost seventy percent of the world, I have travelled seventy percent of the world and I have my own mentors also. What I have learned into my life, eighty percent of the population into this world they are into the wrong profession.
आप कितना कॉन्फिडेंट हो अपने प्रोफेशन को लेके? ये Numerology कितना काम करती है?
मैं कॉन्फिडेंट नहीं हूँ, ये मेरा इश्क है, ये मेरी मोहब्बत है, ये मेरा ऑब्सेशन है। आप देख रहे हो मैं दिमाग पे बोझ भी नहीं डाल रहा हूँ बोलते हुए, राइट। मैं कॉन्फिडेंट नहीं हूँ, मैं सौ परसेंट से भी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हूँ। मानो मत जानो, क्योंकि मैंने आज जो भी लाइफ में अचीव किया है ये सारे के सारे पालन करके ही अपने आप को मैंने कहीं ना कहीं पहुँचाया है।
अच्छा चलो एक सवाल आपसे पूछ लेता हूँ। 2024 के इलेक्शन का मैं टीम से पूछा तो रिसर्च किया, उन्होंने आपने कुछ प्रेडिक्शन दिया था, मेरे को पता लगा कि आपकी प्रेडिक्शन ठीक निकली, तो बधाई आपको उसके लिए।
यस, थैंक यू.
अभी donald trump और kamala harris लड़ रहे हैं इलेक्शन, आ रहा है यूएस के अंदर, और अक्टूबर में ही है, हाँ जी, फिफ्थ नवंबर को इसका रिजल्ट आ रहा है। आ, तो आपको क्या लगता है ये 14 जून 1946 वाले आगे निकलेंगे donald trump या?
एक मैं डेट ऑफ बर्थ लिख लूँ जरा, एक सेकंड, एक second, just hold on.
हाँ लिख लो, लिख लो, 14 जून 1946।
Donald Trump ji क्या है, चौदह, यस यस सर, मानो मत जानो, राइट, दूध का दूध पानी का पानी।
ऑन कैमरा टेस्ट हो जाएगा जानो और मानो का। हाँ हाँ जी, हाँ नहीं बिल्कुल ठीक है। 14 जून 1946 donald trump,
और kamala harris बताइए,
kamala harris 20 अक्टूबर 1964।
बताऊं आपको मैं? नो, donald trump की डेट ऑफ बर्थ है fourteen of June nineteen forty six, driver पाँच, कंडक्टर चार, कुआ नौ। पर चार्ट मैंने बना दिया है। चार पाँच छः का राजयोग है, नौ पाँच छः की लाइन है जो सिंबल ऑफ सक्सेस है, बहुत ही पावरफुल है। kamala harris बीस अक्टूबर 1964, ड्राइवर दो, कंडक्टर पाँच, कुआ छः, उनके पास भी चार पाँच छः की लाइन है, उनके पास भी नौ पाँच एक है। अब मामला बड़ा फंस गया, ये बड़ी ज़बरदस्त टक्कर होगी। <laughs> अब मैं आपको बताता हूँ कि इनका पीरियड कैसा चला है। अब तो पीरियड डिसाइड करेगा कि वक्त किसकी उसमें बैठेगा, बट एक बात तय है, मैं आपको बता दूं, ये कांटे की टक्कर होगी, ऐसा नहीं होगा कि वन साइडेड अफेयर हो जाएगा। पहली बात। अगर मैं बात करूं 2024 में अक्टूबर में अगर ये इलेक्शन होते हैं, नवंबर में सॉरी है, और अगर 2024 में ही रिजल्ट आ जाता है, दिसंबर तक आ जाता है, the clear hero will be Donald Trump. Because period की अगर बात करूं तो बहुत ही ज़बरदस्त पीरियड donald trump का भी चल रहा है, और kamala harris का पीरियड जो है वो थोड़ा सा थोड़ा सा सुस्त नंबर पे आ गया है, बट टक्कर बड़ी ज़बरदस्त होगी, आपको बता दूं मैं। तो दिस इज़ माई प्रेडिक्शन.
बहुत बढ़िया प्रेडिक्शन रिकॉर्ड कर लो भाई लोगों, काम आएगी बाद में।
और दूसरी बात मैं कहता हूँ विवेक जी, मैं डरता नहीं हूँ यार किसी से, मेरा काम है रीड करना, गलती भी हो जाएगी तो कोई बात नहीं यार, अगर अगर प्रशंसा मैं लूँगा तो निंदा कौन लेगा, तो होना चाहिए ऐसा, राइट। अब जब ये इंडिया का जब ये हुआ था अभी पार्लियामेंट के इलेक्शन, तो मैंने एक वीडियो डाला जब इलेक्शन का रिजल्ट आना था उससे चार महीने पहले, तो सब लोग बोलते थे मोदी जी चार सौ पार कर देंगे, राइट, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। तो मुझे तो ना तो ना तो मोदी जी से कोई मतलब है, ना Rahul Gandhi से मतलब है, मैं तो भैया उनकी डेट ऑफ बर्थ देख के बता दूंगा एज ए न्यूमरोलॉजिस्ट। और मैंने क्लियरली बोला था चार सौ तो बड़ी दूर की बात है, ना को चने चबाने पड़ेंगे और ये बहुत ही मुश्किल से विक्ट्री होगी इनकी, बहुत ही मुश्किल विक्ट्री होगी, and Rahul Gandhi will be a game changer और वो बहुत ही इमर्जिंग प्लेयर होगा। 2024 का साल अच्छा तो होगा, Narendra Modi ji के लिए खराब नहीं होगा and certainly according to my prediction he will emerge as a winner once again, but things will not be easy. Yes, मेरी प्रेडिक्शन ये कहती है things will not be easy to manage the things in 2024 for Shri Narendra Modi ji. The task will not be easy. तो सब लोगों ने बड़ी बड़ी निंदा की, ऐसा होगा ही नहीं होगा, and you see the result. क्यों? क्योंकि डेट ओवर दोनों की बड़ी टक्कर की है, पर पीरियड जो है, वक्त किसकी हाथ में बैठेगा। मोदी जी का पीरियड उस वक्त उतना स्ट्रांग नहीं चल रहा था जितना Rahul Gandhi का चल रहा था। और फिर मैंने प्रेडिक्शन की थी ये पाँच साल मोदी जी के लिए काटने मुश्किल होंगे, ईजी नहीं होगा उनके लिए, मैं आपको बता दूं। होगा कि नहीं होगा, but it will be tough tough task to handle these five years, I can tell you.
हम भी मानेंगे फिफ्थ नवंबर के बाद donald trump, हाँ ठीक है, जान करके मानेंगे।
नहीं जानिएगा, मानना क्या है, <laughs> जान के जानिएगा।
अच्छा एक बात बताओ, और नंबर नंबर में बचपन से एक नंबर हम लोग काफ़ी सुना करते थे कि भाई ग्यारह रुपये का सगन हो, इक्यावन रुपये का हो, एक सौ एक का हो, दो सौ इक्यावन का हो, ग्यारह सौ का हो, या फिर ये लास्ट में एक ला करके थोड़ा उसको शुभ माना जाता है, बोले बढ़ता हुआ देना चाहिए, बढ़ता हुआ। साइंस मुझे नहीं पता, आपको उसके बारे में कुछ पता हो, या अगर मैं इस्लाम प्रैक्टिस करने वाले लोगों को देखूं तो वो सेवन एट सिक्स नंबर को बड़ा खास मानते हैं, तो इसके बारे में आपका कोई साइंस है जो आप ये क्यों ऐसा पुरानी मान्यता है या इसका आपकी Numerology से कोई लेना देना नहीं है?
सेवन एट सिक्स की अगर बात करें, मेरे को तो मुस्लिम धर्म का कुछ पता नहीं, ए बी सी डी भी नहीं पता है, क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं, नो आइडिया। बट मैं अगर एज ए न्यूमरोलॉजिस्ट बोलूँ तो सेवन एट सिक्स अगर आप इसका टोटल करें सात आठ पंद्रह, पंद्रह और छः इक्कीस, इक्कीस का मतलब हो गया तीन, तीन नंबर किसका होता है? जुपिटर का नंबर होता है, देव गुरु का नंबर होता है, जिसके पास ज्ञान होता है, जिसके पास नॉलेज होती है, and it is considered to be the one of the most knowledgeable and the most auspicious number. Maybe I do not know, seven eight six comes to number three and maybe because of that they उसको इतनी मान्यता देते हैं, ऐसा हो सकता है।
तेरह नंबर भी बदनाम है बहुत, वन थ्री तेरह। आजकल तो मैं देख रहा हूँ बिल्डर्स होटल में या अपने सोसाइटियों में भी तेरह नंबर का फ्लोर ही नहीं रखते, ट्वेल्व ए ट्वेल्व बी कर देते हैं वो लोग उसको। हम देखते हैं कि मतलब ये तेरह का साथ क्या कौन सा छत्तीस का आंकड़ा मुझे मालूम नहीं है, पर मैं देखा कि पीएम अटल बिहारी वाजपेयी जी, उनका तेरह से बड़ा कनेक्शन था। वो उन तेरह से क्या कनेक्शन है, तेरह मई को जो है उन्नीस सौ छियानवे को, जहाँ मुझे याद आ रहा है, प्रधानमंत्री वो बने थे। तेरह दिन की सरकार बनी, सरकार गिर गई थी, दोबारा शपथ फिर से तेरह तारीख को ली, वो सरकार भी तेरह महीने तक चली उनकी। फिर से थर्ड टाइम तेरह पार्टीज के साथ मिलकर के सरकार बनाई, वो भी तेरह अक्टूबर को बनाई। उसके बाद फिर तेरह अप्रैल को नॉमिनेशन हुआ और तेरह मई को उनकी वोटों की गिनती में बीजेपी फिर से हार गई। तो तेरह को ही अप भी हो रहा है, तेरह को ही डाउन भी हो रहा है। अब पता नहीं इसमें कह सकते हैं सब कुछ तेरह ही तेरह है ना, लेकिन Numerology के हिसाब से अटल जी का तेरह नंबर से क्या कनेक्शन था? क्योंकि वैसे पच्चीस दिसंबर उन्नीस सौ चौबीस को उनका आविर्भाव हुआ था, उनको हम जन्म नहीं बोलेंगे, प्राकट्य आविर्भाव बोलेंगे, महान संत भी थे वो, तो उनको बहुत मानते हैं। तो पच्चीस दिसंबर उन्नीस सौ चौबीस, क्या गणित है तेरह नंबर के साथ उनकी?
बेसिकली तेरह का मतलब क्या हो गया? चार, राइट। मैं तेरह तारीख को पैदा हुआ था। पहली बात, thirteen is a number of struggle, is it so? I will say yes, it is a number of struggle. Why it is a number of struggle? Let us मानो मत जानो, है ना, मानना नहीं है जानना है।
चार नंबर स्ट्रगल का क्यों होता है? क्योंकि चार नंबर जो रिप्रेजेंट करता है राहु को रिप्रेजेंट करता है। अगर आप थोड़ा सा डीप जाएं कभी तो आप देखेंगे राहु के पास सिर्फ हेड है, बॉडी इनकम्प्लीट है, धड़ है ही नहीं उसके पास। धड़ किसके पास है? केतु के पास है। Ketu is number seven. Four and seven they die for each other, क्योंकि एक के पास सर एक के पास धड़ है, दोनों मिल जाए तो बॉडी कंप्लीट हो जाती है। नाउ चार नंबर के पास अगर सर नहीं है, धड़ नहीं है, बॉडी इनकम्प्लीट है, तो क्या करेगा? क्रॉल करेगा, स्ट्रगल करेगा। That is a one reason that four is a number of struggle. And thirteen जो नंबर है एक कार्मिक नंबर है। कार्मिक का मतलब होता है पिछले जन्म के कुछ डेट्स मैंने नहीं क्लियर किए होंगे और मुझे इस जन्म में चुकाने पड़ेंगे, जो मैं कर्मों से ही चुका सकता हूँ। There is no other way out. Atal ji rule होते हैं नंबर सात के साथ। अब उनका तेरह के साथ कनेक्शन क्या है? अब तेरह नंबर है जो है वो चार पे आता है, अटल जी सात नंबर से होते हैं। सात नंबर के पास धड़ है, इनकम्प्लीट बॉडी है, केतु है, और चार के पास सर है, दोनों मिलते हैं तो बॉडी कंप्लीट हो जाती है। They die for each other. जैसे मैं नंबर चार से रूल हूँ ना विवेक जी, दुनिया में कोई भी बंदा कहीं पर भी बैठा हो जिसको मैंने कभी नहीं देखा, यूएसए में बैठा हो, कनाडा में बैठा हो, मेलबोर्न में बैठा हो, कि बॉम्बे में बैठा हो, कि दिल्ली में बैठा हो, अगर उसका ड्राइवर साथ है, यानी कि वो किसी भी महीने की सात सोलह पच्चीस को पैदा होता है, वो मेरे साथ चिपकेगा ही, वो मेरे से कंसल्टेशन लेगा ही, वो मेरा स्टूडेंट बनेगा ही। ये कनेक्शन है सात और चार का, because both are incomplete without each other, so they die for each other. तो उनका साथ था, तो जब भी चार चार आता था तो वहाँ पर एक मैग्नेटिक अट्रैक्शन उनकी हो जाती है। That is a good attraction.
लेकिन नुकसान भी हुआ उनका तेरह तारीख को, हाँ, लेकिन बड़े इवेंट्स तेरह तारीख को हुए।
It's okay, it's okay, no problem.
ये गाड़ी के नंबर प्लेट भी देख के लेनी चाहिए।
ज़बरदस्त, यस, हंड्रेड परसेंट।
मैं देखता हूँ लोग दस लाख रुपए की गाड़ी में दस लाख रुपए की नंबर प्लेट ले लेते हैं।
<laughs> मैं खुद बताता हूँ, मेरे पास जितनी भी गाड़ियाँ हैं, अभी मैं जिस गाड़ी में आपके पास आया हूँ उसका नंबर है ज़ीरो फोर फाइव सिक्स, राइट। तो चार पाँच छः का टोटल आता है छः नंबर। एक मेरे पास गाड़ी जिसका लास्ट के फोर डिजिट्स हैं सोलह सोलह, एक गाड़ी है मेरे पास फाइव नाइन फाइव नाइन। तो तीनों के टोटल आप देखो, एक का छः पे आता है, एक का पाँच पे आता है, एक के पे आता है, एक पे आता है। मैंने अपनी डेट ऑफ बर्थ से देखा कि मेरे लिए कौन से नंबर जो है वो फ़ायदेमंद है। मैं सबको बोलता हूँ कि गाड़ी का नंबर लास्ट के four digits are very very important. अगर आप उन नंबरों को सही से चूज़ करते हैं अपनी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से,
मेरी गाड़ी का नंबर है ट्रिपल जीरो फाइव। तो, तो मैं तो यही देख के सोचा था भाई मेरा पाँच तारीख को हुआ है तो ऐसा ही कुछ मिल जाए।
फैंटास्टिक, बहुत ही बढ़िया नंबर है, बहुत ही बढ़िया नंबर है आपके लिए। बट मैं आपको एडवाइस करूँगा, आपकी सारी गाड़ियाँ ट्रिपल जीरो फाइव है,
नहीं, एक बी एम डब्ल्यू है, उसका कई बार एक्सीडेंट हो गया, डबल फोर डबल सिक्स।
चार चार आठ आठ और आठ सोलह छः बाईस, चार नंबर पे आता है, देखिए अच्छा नहीं है आपके लिए, राइट। अगर मैं बात करूं लास्ट के फोर डिजिट्स की, तो जब भी आपको गाड़ी लेनी हो, सिर्फ पहले तो आपको पहले जो अल्फ़ा न्यूमेरिकल है D L three C A B, Maharashtra में रहते हैं M H zero two A B, वो नहीं देखना, लास्ट के फोर डिजिट्स देखने हैं। अब गाड़ियों के जो नंबर है ये तो ऑनलाइन है, कैसे चूज़ करोगे?
पेड नंबर है भैया, ले लीजिए पच्चीस तीस हज़ार रुपये का नंबर। अगर आपकी गाड़ी का नंबर सही नंबर पे आता है तो अगर आप बिजनेस में हैं तो आपके लिए बहुत ही फ़ायदा हो सकता है। आप बिजनेस मीटिंग्स करने जाते होंगे, अगर आप बिजनेस मीटिंग करने जाते हैं तो अगर आपकी गाड़ी का नंबर आपकी डेट ऑफ बर्थ के साथ सिंक कर रहा है तो slightly it can improve the chances of your success. But अगर आपकी गाड़ियाँ जितनी भी आप लेते हैं या आगे लेंगे, मैं आपको गोल्डन एडवाइस दे देता हूँ, five is a very good number for doctor Vivek Bindra, but आप गलती कर रहे हैं एक, आपको एक स्प्रेड बनाना चाहिए। कुछ गाड़ियाँ नंबर छः पे रखनी चाहिए आपको, जिसका टोटल छः पे है, जैसे zero triple five triple zero six हो सकता है, फोर फाइव सिक्स हो सकता है।
हमारे ऑफिस के बिल्डिंग का नंबर पंद्रह है तो वो छः है,
बहुत ही बढ़िया। अब इसका लॉजिक देखिए, अब आपके पास नंबर छः है नहीं, आपके बर्थ चार्ट में छः है नहीं ना, कंप्लीट कर रहा है, तो वो नंबर लीजिए जो आपके बर्थ चार्ट में है नहीं और आपको सपोर्ट भी कर रहा है।
तो वो कंप्लीट कर रहा है।
So that will be more wise step. So मेरी एडवाइस होगी आगे से छः नंबर कवर करते रहिए।
छः नंबर कवर अप करते रहे जहाँ जहाँ होता रहे।
यस,
मैं Rahul Gandhi को फिर कवर अप कैसे कराएं उनका? अब मैं बार बार उनके बारे में सोच रहा हूँ, बेचारा इतना बढ़िया लेकर के बैठे हैं, सारा <laughs> पूरा अच्छा लेकर के बैठे, लेकिन बात नहीं बन रही। आप कह रहे हैं कि रॉन्ग करियर में है या क्या है। तो और मैंने कई बार सुना कि आप करियर भी एडवाइस करते हो अपने नंबर के हिसाब से। अब किसी का कोई पैशन होता है, लाइक मेरे को ये चीज़ बहुत पसंद है, फिर वो क्या करे, मतलब जिस मैं अच्छा हूँ उसमें, जैसे मेरे मेरा पोटेंशियल, परफॉर्मेंस, स्किल, विल सब कुछ अच्छा है, लेकिन आप कह रहे हैं नहीं यार करियर चेंज करो, तो उसको कैसे मैनेज करें?
पैशन होना, शौक होना एक बात है और उसमें सफलता होना एक बात है। मैं अपनी एग्जांपल दे देता हूँ। मैं सिंगर बनना चाहता था। 1987 में मैंने अपना गाया हुआ कैसेट रिलीज़ किया, पर मैं सिंगर तो नहीं बन पाया। मेरा चेहरा भी बड़ा अच्छा है, बड़ा खूबसूरत, आवाज़ भी मेरी हस्की है, बॉलीवुड में मेरे कनेक्शंस भी हैं, they call me for some role, but I am not meant for it. मेरी आवाज़ अच्छी हो सकती है, मेरा चेहरा अच्छा हो सकता है, पर मैं Shahrukh Khan तो नहीं हो सकता ना, because God has meant me to be into this particular role, right.
हम्म हम्म
तो शौक तो है, चेहरा तो अच्छा है, बट मैं उसके लिए बना नहीं हूँ, तो क्या उससे रोज़गार आएगा? ये आपको देखना पड़ेगा। सो, आप अपना करियर कैसे चूज़ करेंगे, हम आपकी डेट ऑफ बर्थ से बता देंगे कि आपको डॉक्टर बनना चाहिए, इंजीनियर बनना चाहिए, लॉ सेक्टर के अंदर जाना चाहिए, बिजनेस के अंदर जाना।
मेरा करियर ठीक है मेरी डेट ऑफ बर्थ से, हम्म सब बहुत बढ़िया।
Perfect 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 perfect, very nice.
लेकिन ये कहीं पर थोड़ा एक्सट्रीम भी हो जाता है कि भाई Numerology के, क्षमा चाहता हूँ बुरा नहीं मानना, चक्कर में इतना ज़्यादा आदमी पड़ जाता है कि फिर उसके वो अपनी वाइफ के साथ जाकर डॉक्टर को बैठा के उसकी जो है ना सर्जरी कराता है, भाई बच्चा इतने बजे चाहिए, इतने मिनट पे चाहिए, ऐसा होना चाहिए। एक दिन गड़बड़ हो गया अस्पताल में, वो भागम दौड़ भाग भाग, मैं क्या हुआ क्या हुआ, वो कह रहे हैं कि बच्चा ग्यारह अट्ठावन से पहले नहीं पैदा होना चाहिए, ग्यारह उनसठ के बाद नहीं पैदा होना चाहिए। मैं कहा कैसे, मैंने कह रहे हैं बस लगा करके एकदम चाकू वाकू रेडी रखा हुआ है, जैसे होगा बाहर खींच लेंगे फट से ग्यारह बज के अट्ठावन मिनट तीस सेकंड में। तो इतना एक्सट्रीम में मानना ठीक है या भगवान को डिसाइड करने दे?
देखिए, जो मैं स्टेटमेंट देने वाला हूँ, many people will raise their eyebrows, मेरे साथ डिसएग्री भी कर सकते हैं। तो मैं बड़ा ऑनेस्ट आंसर देता हूँ कि मैं क्या प्रैक्टिस करता हूँ, राइट। वैसे तो आज की डेट में अगर आप जितनी भी डिलीवरीज देखें तो आप देखिए शायद एक परसेंट, दो परसेंट, पाँच परसेंट नॉर्मल डिलीवरी होती है, सी सेक्शन ही होता है आजकल, पहली बात, right. I am not encouraging it, but the fact is कि ऐसा ही हो रहा है, I am not promoting it.
मैं अपना मत रखता हूँ, ठीक है। आप हो सकता है डिसएग्री करें, आप डिसएग्री कर सकते हैं। मैं क्या प्रैक्टिस करता हूँ, मैं ये प्रैक्टिस करता हूँ कि अगर मेरे पास कोई क्लाइंट आता है, मेरे से पूछता है कि सर मैंने जो डिलीवरी करवानी है, प्लीज़ आप मेरी हेल्प कीजिए कि बच्चा हम कौन सी डेट को आना चाहिए इस धरती पे, तो डॉक्टर आपको एक ईडी देता है, एक्सपेक्टेड डेट दे देता है। सपोज 10 अप्रैल की उसने दे दी, तो बच्चा तो 10 को भी हो सकता है, 9 को भी हो सकता है, 8 को भी हो सकता है, 7 को भी हो सकता है, 6 को भी हो सकता है, 4-5 दिन पहले या 1-2 दिन बाद में। तो मैं नॉर्मली क्या करता हूँ, जैसे जो भी एक्सपेक्टेड डेट दी है उससे 4-5 दिन पहले, हफ्ता पहले और हफ्ता बाद के टोटल 14-15 डेट्स हो गई, बर्थ चार्ट बना लेता हूँ। जेंडर मुझे नहीं पता है, मैं उनके बर्थ चार्ट बनाता हूँ। बर्थ चार्ट में मेरे पास बर्थ चार्ट भी है, ड्राइवर भी है, कंडक्टर भी है, सिर्फ जेंडर नहीं पता मेरे को। मैं उनको क्लियरली बता देता हूँ कि ये जो 15 डेट ऑफ बर्थ मैंने बनाई है, my recommendation is this, number 1, number 2, number 3, right. मैं उनको दे देता हूँ। अब क्या वो बच्चा उस डेट को होगा या नहीं होगा, who will decide? I will not decide that, Hari will decide, God will decide. I am just a guide, I am not a decide, right. और अपनी रियल अब आपको मैं प्रैक्टिस बताता हूँ। सपोज कीजिए मैं 100 लोगों को ये रिकमेंड करता हूँ साल के अंदर, right. Trust me, 40 to 50% deliveries उस डेट को होती हैं, बाकी डिलीवरीज उस डेट को होती ही नहीं है, बिकॉज हरी इच्छा नहीं है तो मैं भी क्या कर सकता हूँ उसके अंदर। बट मैं इसको प्रैक्टिस में लेके आता हूँ। कारण मेरा ये थॉट है, अगर एक सोल धरती पे आना चाहता है, जो कि आएगा ही, मैं नहीं रिकमेंड करूँ तो भी सोल को तो धरती पे आना ही है। अगर मेरे पास एक नॉलेज है, अगर मेरे पास एक विद्या है, तो वाई नॉट, वाई नॉट
और अगर सी सेक्शन हो रहा है तो फिर किया जा सकता है,
किया जा सकता है। अगर एक धरती पे सोल आ रहा है उसको
लेकिन ऐसा ना हो ना कि भाई नॉर्मल डिलीवरी होने वाली थी, ज़बरदस्ती सी सेक्शन करा दिया।
वो मैं नहीं बोलूँगा, that God will decide, but अगर एक सोल धरती पे आना चाहता है, उसको अच्छा भाग्य दे सकते हैं, अच्छा फ्यूचर दे सकते हैं।
आप पिछली दो तीन जो लाइनें आपने बोली, गॉड विल डिसाइड या हरी डिसाइड करते हैं या हरी की इच्छा जो है उसके आगे भाई हम लोग नहीं इन्फ्लुएंस करते, मैं गाइड हूँ। अब हरी ने हमारा एक बर्थ चार्ट बना ही दिया है, उससे हमारा भाग्य समझ में आता है हमारे को, चाहे आप Numerology से देखते हो, एस्ट्रोलॉजी से देखते हो, कैसे भी देखते हो। एस्ट्रोलॉजी में भी कई तरीके मैंने सुने होते हैं, बहुत सारे तरीके हैं, कुछ और एंशिएंट साइन भी आए हैं, पतरा भी आया, सब कुछ है, बहुत चीज़ें चल रही हैं। सवाल ये उठता है कि अगर सब कुछ तय है, वैसे मैं भगवत गीता से इसका उत्तर ले चुका हूँ अपने आप से, लेकिन आप नई डायमेंशन ऐड करना चाहें या वो हो सकता है उसी डायमेंशन को आप एस्टैब्लिश करें।
हो सकता है नई डायमेंशन ऐड कर दूँ उसमें, शायद।
प्रश्न ये है कि भाई सब पहले से ही तय है तो फिर मैं भाग दौड़ क्यों करूं भाई, जो मिलना है मिल ही जाएगा, है कि नहीं? जो लिखा है आना है वो आना ही आना है, मैं काम करूं तो भी आना, नहीं करूं तो भी आना है। इस तरह के सवाल आते हैं, क्या मैं अपना भाग्य बदल सकता हूं? हाँ ना।
सीधा पहले बताता हूँ, मेरी स्पिरिचुअलिटी में मेरा स्पिरिचुअल मास्टर कहता है कि परमात्मा ने आज तक किसी का भाग्य खराब पहली बात तो लिखा ही नहीं है।
अच्छा।
अगर भाग्य खराब लिखा होता तो जानवर बनाता, ऐसा तो नहीं किया, ऐसा तो नहीं किया, इंसान बनाया है, देख पा रहे हैं एक दूसरे को, अच्छे अच्छे भोग पा रहे हैं, तो डेट ऑफ बर्थ कैसे खराब हो सकती है?
अच्छा।
भाग्य तो खराब हो नहीं सकता। Let me complete. जब भाग्य परमात्मा किसी का खराब लिखेंगे ही नहीं तो चेंज भी क्यों करना है?
हम्म।
प्रॉब्लम पता क्या है विवेक जी, हर आदमी को वो जो नहीं मिला है वो चाहता है, जो परमात्मा देना चाहते है वो लेना नहीं चाहता। आपकी डेट ऑफ बर्थ के अंदर परमात्मा ने इतना ज़बरदस्त आपका भाग्य लिखा होता है, कम से कम एक सूत्र, दो सूत्र, तीन सूत्र होते हैं। मेरी डेट ऑफ बर्थ बहुत ही एवरेज है, पर मेरी डेट ऑफ बर्थ में मुझे पता है कि मेरी डेट ऑफ बर्थ के अंदर ये सूत्र है, ये हीरे पड़े हैं। लोग जो है उसको लेना नहीं चाहते और जो परमात्मा नहीं देना चाहते वो आप लेना चाहते हैं। इट मीन्स आपके पास ऑलरेडी खजाने दिए हुए हैं परमात्मा ने आपकी डेट ऑफ बर्थ के अंदर। आप अगर उसको भी अच्छे से एक्सप्लोर कर लें, भोग लें, तो आप सफलता के उस शिखर पे पहुंच सकते हैं जो आपने कभी सोचा नहीं होगा। इधर ट्रेजेडी क्या है? ट्रेजेडी ये है, हर इंसान को दुनिया में वो बनना है जो वो नहीं है।
हम्म, जो वो नहीं है। हम्म।
हर आदमी को Shahrukh Khan बनना है, Salman Khan बनना है, डॉक्टर विवेक बिंद्रा बनना है, अरविंद सूद बनना है।
नहीं अरविंद जी, क्वेश्चन मेरा वहीं रह गया। देखो मैं क्वेश्चन पे फिर से लाता हूँ आपको। भाग्य क्या मैं बदल सकता हूँ कि नहीं?
पहली बात, बदलना, बदलने की ज़रूरत ही क्यों है? अगर भाग्य खराब नहीं, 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 अभी मैं ना, हम्म, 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 नहीं बदल सकते हैं आप, ठीक है।
हम्म, नहीं, आज ज़रूरत क्यों है? अरे अलग उत्तर हो गया। भाग्य बदल सकता हूँ कि नहीं?
बट ये मेरे से आपने हिंसा करवाई है आज, ये मेरी स्पिरिचुअलिटी में हिंसा आपने ज़बरदस्ती मेरे से बुलवाया है। बट मैं फिर अपनी शब्द पे आता हूँ, भाग्य बदलना ही क्यों है? जब परमात्मा ने भाग्य अच्छा ही लिखा है तो बदलना क्यों है? परमात्मा की बनाई हुई व्यवस्था परफेक्ट ही होती है, मैं आपको बता दूं, उसको बदलना क्यों है? पहली बात, जब ये थॉट आता है ना कि मुझे बदलना है, ये थॉट अपने आप में बहुत ही हिंसक है। बदलना क्यों है? बदलने की ज़रूरत ही नहीं है। ऑलरेडी परमात्मा ने आपको अच्छा भाग्य ही लिखा है, बट अगर आप अपने भाग्य के विपरीत चल रहे हैं तो कैसे अच्छा होगा?
इसमें थोड़ा आई बेग टू डिफर। देखो ना, जैसे आप आप समझो इस बात को, आ, एक ओपन डायमेंशन से समझते हैं। भगवत गीता में भगवान खुद ही कह रहे हैं कि आपको अपना भाग्य बदलना है। भगवान खुद ही कंफर्म कर रहे हैं, अलग अलग श्लोकों में कंफर्म कर रहे हैं। जब अठारहवां अध्याय पहुंच जाता है और अठारहवें अध्याय में भगवान एंड करने जा रहे हैं, तो अठारहवें अध्याय के तिरसठवें श्लोक में कहते हैं भगवान, इति ते ज्ञानम आख्यातम गुह्यत गुह्यतरम मया। मैंने तुम्हें बहुत गहरा ज्ञान दे दिया है, ठीक है, गुह्यत गुह्यतरम मया, सीक्रेट ऑफ ऑल सीक्रेट। विमृश्य एतदशेषेण, इस पे चिंतन करो, यथा इच्छसि तथा कुरु, जैसी तुम्हारी इच्छा हो तुम वैसा कर सकते हो। भगवान ने बोला। पहले चर्चा ये हो रही थी पिछले कुछ अध्याय में, जब अट्ठारह से और पीछे जाते हैं, कि आपका भाग्य नहीं बदल सकता, लेकिन भगवान ने कंफर्म किया कि आपका भाग्य आपके नए कर्मों से फिर बिल्ड होगा। ये जो भाग्य है ये पुराने कर्मों से आया।
नया जो भाग्य बनेगा वो नए कर्मों से बनेगा, उस भाग्य में ऑल्ट्रेशन होंगे। आपने नए कर्म करने शुरू कर दिए। आपने बताया कि हम जानवर नहीं बनते, इंसान बने। तो इंसान क्या है? इंसान है भोग योनि नहीं है, कर्म योनि है। जानवर है भोग योनि, वो भोगने के लिए आया खाली। शेर अगर किसी को मारेगा तो उसको अपराध नहीं लाएगा, इंसान मारेगा तो अपराध लाएगा, क्योंकि ये कर्म योनि है। इसमें भगवान खुद इंस्पायर कर रहे हैं कि आप भाग्य को अपने बदल सकते हो by doing your new actions, by doing the right actions. एक भी श्लोक मैं ढूंढता रहा गीता में, वो मेरे मन में एक प्रश्न था बहुत समय से, तो मैंने आपको गीता का साइंस बताया, फिर आपसे पूछूंगा कि आपका इसमें क्या विचार है, इस मत पे आपका क्या थॉट है, उसको भी समझे, समझेंगे। मैं अपना थॉट मैं इस तरह से एक्सप्रेस करना चाह रहा हूँ कि ये ना लगे कि कोई, कोई विपरीत थॉट है, ऐसा लगे कि जैसे हम समझ सकें इस थॉट को, इस पर कॉन्टेम्पलेट कर सकें कि जब मैं कोई नया, अगर मेरे पास आज ये भाग्य बन के आया तो मेरे पुराने कर्मों से आया होगा, जैसा कि आपने कहा।
थोड़ा सा मैं एक मिनट टोकूंगा आपको।
हाँ हाँ,
ऐसा क्या पैरामीटर है आपके पास, मेरे पास, कि हम पुराने जन्म में अच्छे कर्म किए थे या ब- बुरे कर्म किए थे? Do you do you do we have any yardstick?
जैसे अभी आपने थोड़ी देर पहले बताया कि मैं इस तारीख को जन्म लिया क्योंकि मुझे कुछ लौटाना था, किसी का कर्जा लौटाना था और इसलिए मेरा ये नंबर बन के आया। तो जैसे आपकी Numerology में भी आता है, जैसे भगवान ने भी बताया गीता के अंदर भी, गहना ही कर्मणों गति, कर्मों की गति बड़ी गहन है, वो आसानी से नहीं समझ में आती है, अकर्म है, विकर्म है, सकर्म है। पर जो, जो समराइज्ड वर्जन है वो ये है कि आपके पास जो भी आपका भाग्य बना आपके कर्मों से, उसको आप इम्प्रूव कर सकते हो, उसको और बेहतर कर सकते हो।
That is the right word, improve कर सकते हैं। मैं आज भी ये देखो, मेरे अपने बड़े थॉट, बड़े ही ज़बरदस्त थॉट्स हैं, बिकॉज मैं भी बहुत स्पिरिचुअलिटी को डिप करने की कोशिश कर रहा हूँ। आप अपना भाग्य बदल नहीं सकते, आप इम्प्रूव कर सकते हैं अपने कर्मों के द्वारा। मैं आज भी अपनी बात पे अडिग हूँ विवेक जी, आप मेरे से डिफर कर सकते हैं, मैं आपसे डिफर कर सकता हूँ। भाग्य बदलना नहीं है, भाग्य अच्छा ही है, भाग्य खराब है ही नहीं किसी का। अगर भाग्य खराब होता तो परमात्मा ऊपर बैठ के ये तो नहीं करता होगा, विवेक जी का अच्छा लिख देता हूँ, कैमरामैन का खराब लिख देता हूँ, ऐसा तो नहीं करता होगा वो। अगर ऐसा करता होगा तो फिर भगवान ही क्या है, भगवान के लिए तो सारे बच्चे सेम ही होंगे ना, वो क्यों किसी का भाग्य खराब लिखेंगे? ये मेरा आज भी वही थॉट है। You may differ with me, but I can differ with you. परमात्मा किसी का भाग्य खराब लिखते ही नहीं है ना, लिख ही नहीं सकते कभी भी। Still I am firm on that belief. Yes, आप अपने भाग्य को समझ के बेटर मैन्यूवर कर सकते हैं, आप उसको इंप्रूव कर सकते हैं अपनी मेहनत से, अपने कर्मों से। बदलने की ज़रूरत ही नहीं है मेरे हिसाब से। Still I am a firm believer of it.
तो आप ये कह रहे हैं कि हम अलग-अलग रेमेडीज, अलग-अलग कर्म कर सकते हैं जिससे वो इम्प्रूव हो जाएगा,
Improve हो सकता है, राइट। अब मैं Shahrukh Khan थोड़ी बन सकता हूँ,
तो बेसिकली आपने, हम ऐसा समझ लेते हैं कि आपने इम्प्रूव होने को बदलना नहीं बोला है, आपने उसको बेहतर होने को बदलना नहीं बोला। बदलने से शायद आपका कॉन्टेक्स्ट ये है कि सब कुछ चेंज होना, सब कुछ नहीं चेंज होगा लेकिन बेहतर हो जाएगा, और बेहतर करना हमारी जिम्मेदारी भी है, हमारे हाथ में है।
या बेहतर हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता है, जिम्मेदारी है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत लवली, लवली अरविंद जी।
अब आपने बोला भाग्य बहुत अच्छा है, मैं कुछ भी ना करूं तो फिर कर्म कहाँ रह गया?
हम्म, हम्म।
फिर तो मिलना ही है भैया, बैठ जाते हैं किसी, आप इतना कर्म क्यों कर रहे हैं, Bada Business बना रहे हैं, आप इतनी मेहनत कर रहे हैं, तो बैठ जाइए आराम से। तो नहीं होगा ना, आपको कर्म तो करना ही पड़ेगा, मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। तो भाग्य आपका है, उसको निखारना पड़ेगा ना। कच्चा है, आपके पास एक हीरा है तो कौन तराशेगा? मेहनत से तराशेंगे।
हिम्मत से तराशेंगे, नहीं तो हीरा क्या है, पड़ा रह जाएगा आपका, मैं बता दूं।
एक मेरे को गोल्डन क्वेश्चन पूछना है आपसे, वो बड़ा काम का है, थोड़ा व्यूअर्स को वैल्यू मिल जाए। मैं जानना चाहता हूँ जो आपने चार्ट सिखाया, भाई आपने बना लिया होगा, नहीं बनाया होगा तो वीडियो को रिवाइंड करके बनाओ, चार्ट तैयार करो।
हाँ बिल्कुल,
इस चार्ट से अगर उसको पैसे ना खर्च करने हो और खुद ही दिख-, देखना हो कि भाई मेरी हेत, सेहत कैसी रहने वाली है, या मेरे रिश्ते आसपास कैसे रहेंगे, या मैं पैसा कमाऊंगा नहीं कमाऊंगा, ये तीन चीज़ें आपने बताई थी इंपॉर्टेंट है। तो मैं सोचा इन तीन चीज़ों को सवाल में आपको मैं फिर पकड़ा दूं और आप जो है बता दें कि अगर मुझे खुद ही डिटेक्ट करना है हेल्थ के ऊपर, रिलेशनशिप रिश्तों के ऊपर, पैसे के ऊपर, और बाद में अगर ठीक लगे तो मोक्ष के ऊपर भी, क्या मैं भगवान से जुड़ पाऊँगा, भक्ति कर पाऊँगा, क्या मुझे भगवत प्राप्ति होगी, वो भी देख सकते हैं।
यस, आपने बड़ी दिल को छू लेने वाली बात बोली, पहले वहीं से शुरुआत करता हूँ। मैंने आपको पहले भी स्टेटमेंट दिया था, there is eight billion population in the world, तीन ही चीज़ें चाहिए सबको, पैसा, हेल्थ और रिलेशनशिप। और मैंने साथ में बोला था चौथी चीज़ होती है, लेकिन आज तक विवेक जी मेरे चौबीस साल के करियर में वो चौथी चीज़ किसी ने मेरे से पूछी नहीं आज तक, और मुझे लगता भी नहीं कोई पूछेगा। चौथी चीज़ होती है स्पिरिचुअलिटी। आप उसको मोक्ष बोल लीजिए, मैं स्पिरिचुअलिटी बोल देता हूँ। स्पिरिचुअलिटी किसी ने पूछ लिया आपसे,
तो मतलब मैं पहला बंदा हूँ जिसने पूछ ली। चलो ठीक है, मैं थोड़ी अपनी तारीफ कर लेता हूँ, ठीक है।
तो मैं लास्ट में बताऊंगा स्पिरिचुअलिटी किस आदमी को होगी, राइट नाउ सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आप अपना बर्थ चार्ट सामने रखिए और आपको बताता हूं कि आपका मनी सेक्टर कितना अच्छा है या वीक है।
बताइए।
बर्थ चार्ट सामने रखिए। अगर आपके बर्थ चार्ट के अंदर नंबर पाँच और नंबर छः, बड़ी गोल्डन स्टेटमेंट दे रहा हूँ, बड़ी पावरफुल, मानता नहीं हूँ, जानता हूँ, तो पाँच और छः नंबर अगर आपके बर्थ चार्ट के अंदर नहीं है, सपोज कीजिए दोनों नंबर नहीं है, ना पाँच है ना छः है, आप घोड़ाए घोड़े दौड़ाइए जितने दौड़ाने हैं, आप ऑक्सफोर्ड पढ़े हैं, आप आईआईटी पढ़े हैं कि आईआईएम पढ़े हैं, आपको हमेशा एक फ्रस्ट्रेशन होगा, the kind of skill set I have, the kind of education I have, my remuneration, my pay package is not that great. So five and six number are very very important to have a good money and good career. But अगर नहीं है तो क्या करें? इन दोनों नंबरों को कैसे हम बाहर से सीमेंटेड कर सकते हैं, कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं? इसका मतलब आपको ये दो नंबर की पावर तो लेनी पड़ेगी अगर आपके पास नहीं है। तो छः नंबर की पावर को लेने के लिए मैं दो चीज़ें बताता हूँ। सबसे पहले एक घड़ी पहनिए, एक घड़ी पहनिए जिसकी चेन मेटल की हो और उसके अंदर गोल्डन कलर हो। आपकी डेट ऑफ बर्थ में छः नंबर नहीं है, आप बच गए, आपके पास नंबर पाँच आता है, राइट। अगर पाँच नंबर नहीं होता तो डॉक्टर विवेक बिंद्रा डॉक्टर विवेक बिंद्रा नहीं होते, आपको बता दूं, और भी बड़े कारण है। तो अगर नंबर छः नहीं है, घड़ी पहनिए जिसकी चेन मेटल की हो और उसके अंदर गोल्डन कलर हो। दूसरा, फ्राइडे वाले दिन किसी सफ़ेद चीज़ का दान दीजिए, आपको भी बोल रहा हूँ, फ्राइडे वाले दिन किसी सफ़ेद चीज़ का दान दीजिए। आटा, चावल, दूध, पनीर, बर्फी, खीर, रसगुल्ला, कपड़ा, मिठाई, कुछ भी दे सकते हैं।
छः शुक्र है तो शुक्र का दान करें आप, सफ़ेद दान,
छः शुक्र है, शुक्र का दान करना, वाइट सफ़ेद चीज़ दान देना है, प्रेफरेबली किसी अंगहीन को, जिसका कोई अंग ना हो, लूला लंगड़ा कोड़ी अंधा ना मिल जाए तो भिखारी।
इसको बोलेंगे दान या दया? दान तो दोनों में भी चर्चा होती है कई बार कि दान होता है किसी श्रेष्ठ व्यक्ति को, ब्राह्मण को, किसी को, बड़े गुरु को दान किया जाता है, और सेवा दया की जाती है किसी गरीब व्यक्ति पे, तो या दोनों को सेम माना जाता है।
नहीं नहीं, अब यहाँ फिर मेरी स्पिरिचुअलिटी बीच में आ जाएगी। दान देना है, दया नहीं करनी है, दान देना है। और जब दान देते हैं तो फिर सेल्फिश होकर नहीं देना है, दे दिया तो दे दिया। अगर दान के अंदर भी आपका ये भाव है कि कुछ मिलेगा तो फिर वो दान नहीं है, फिर वो दया हो जाएगी, फिर वो दया हो गई। दान का मतलब आपने दे दिया, किसी को हेल्प कर दी, कोई स्वार्थ नहीं है यार, दे दिया तो दे दिया अपना। अगर वो भाव है तो दान है, अगर इस भाव से कि कुछ लौट के आएगा तो फिर वो दया हो गई। तो दान देना है, दया नहीं करनी है आपको।
तो आपने ये बताया कि सफ़ेद चीज़ का दान करो, और आपने बताया कि भाई कोई गोल्डन घड़ी वगैरह पहनो, और ये किसके लिए है कि छः नंबर एक्टिवेट करो।
तो आपका छः नंबर एक्टिवेट हो जाएगा, छः नंबर के लिए। अगर आपके पास नंबर पाँच नहीं है तो आपको क्या करना है, सिंपल मैं बोलूँगा,
लेकिन अगर छः नंबर नहीं है, मैं एक्टिवेट कर रहा हूँ, छः नंबर नहीं होने के कारण मुझे क्या मिस हो रहा था?
अगर आपके पास छः नंबर नहीं था तो बहुत सी अपॉर्चुनिटी जो आनी चाहिए थी आपके पास नहीं आती हैं। रिलेशनशिप सेक्टर आदमी का सफ़र कर जाता है परिवार के अंदर, समाज के अंदर, ये हो सकता है। प्लस छः नंबर से जो लग्जरी और जो ग्लैमर आना चाहिए था वो मिस हो जाता है। आपके केस में इसलिए नहीं आपको महसूस हो रहा क्योंकि आपकी डेट ऑफ बर्थ में दो राजयोग बैठे हुए हैं, दो पाँच आठ और नौ पाँच एक, तो इसलिए आपको छः नंबर की कमी महसूस नहीं हो रही। But otherwise six number is a number of a relationship, तो रिलेशनशिप को कहीं ना कहीं सोर करता है। So when you will have six number, जो मैं आपको बताया, you will find there is lot of opportunity, it will increase into your relationship sector within the family and outside the family.
तो जिसको भी रिलेशनशिप अच्छे करने हैं वो छः नंबर एक्टिवेट करे।
करेक्ट.
और
पाँच नंबर अगर आपके बर्थ चार्ट के अंदर नहीं है तो सिंपल बात बोलता हूँ, use more and more green colour, हरे रंग का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए।
पहले पाँच नंबर बताइए किस चीज़ का सिंबल हुआ।
पाँच नंबर होता है मरकरी का होता है, बुध का नंबर होता है, बैलेंस देता है ज़िंदगी के अंदर आपको, मास्टर की है ये। तो पाँच नंबर को एक्टिवेट करने के लिए just use more and more green colour. हरी सब्जी खाइए, खीरा खाइए, हरे रंग का बैंड पहन सकते हैं, हरे रंग का रुमाल जेब में रख सकते हैं, हरे रंग का पेन यूज़ कर सकते हैं। And whenever there is important meeting, important deal, उस दिन कुछ ग्रीन शर्ट, टी शर्ट पहन लीजिए। अगर आप पाँच और छः नंबर की कमी को इस तरह से पूरा करते हैं, come to me after six months and year, you will find lot of difference into your money and career sector. और पैसे तो लग नहीं रहे ना, पैसे तो मांग नहीं रहा कहीं से भी, दोनों में कोई पैसे तो लग नहीं रहे आपके। Do it and feel the difference.
ये हो गया मनी करियर, सबको पाँच और छः एक्टिवेट करना इसके लिए।
करना ही चाहिए आपको।
अब मान लेते हैं हम रिलेशनशिप, हेल्थ,
रिलेशनशिप और हेल्थ की बात करें तो सबसे पहले रिलेशनशिप, आप अपना बर्थ चार्ट सामने रखिए। रिलेशनशिप का नंबर कौन सा है पहले ये जानना पड़ेगा। रिलेशनशिप का नंबर होता है नंबर सिक्स। अगर आपके पास नंबर छः है, देर आर चांसेस कि आपका रिलेशनशिप अच्छा होगा। बट अगर आपके पास नंबर छः नहीं है, there is a great chance कि आपका जो रिलेशनशिप सेक्टर वो एक्लिप्स हो जाएगा, कहीं ना कहीं उसके अंदर फॉग आ जाएगी, धुंधला पड़ जाएगा आपका।
तो उसके लिए फिर से वही वाइट दान करो या गोल्ड पहनो।
बट एक और इसमें कहानी में ट्विस्ट है। एक तरफ आपके पास नंबर छः नहीं है, राइट, बट अगर आपके पास नंबर पाँच है तो गाड़ी चल जाएगी, बट स्टिल धुक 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 चलेगी आपकी। इसके बाद अगर
नहीं, ये जब आप सॉरी आपकी बोल रहे हो तो मेरी बात कर रहे हैं या सारी ऑडियंस की बात कर रहे हैं?
मैं ऑडियंस की बात कर रहा हूँ, इसके बाद एक आता है driver connector combination. Driver connector combination कुछ बताता हूँ, one eight eight one two eight eight two three six six three four four nine nine seven seven eight four four eight. अगर इस तरह का कोई कॉम्बिनेशन आपके बर्थ चार्ट में आ गया है और आपके पास नंबर छः नहीं है, दोनों चीज़ें आ गई, आपका ड्राइवर कनेक्टर भी सीरीज में आ गया है, रिपीट करता हूँ, वन एट एट वन
ड्राइवर कंडक्टर निकालना पड़ता ना, चार्ट से निकालना पड़ेगा पहले।
निकाल, एक मिनट मैंने सिखाया था आपको, जैसे आपका ड्राइवर पाँच, आपका कनेक्टर दो है, मेरा ड्राइवर चार, मेरा कनेक्टर दो है, कोई भी निकाल लेगा, वो तो ऑडियंस को सिखाया मैंने।
हाँ हाँ ठीक है,
अगर आपका ड्राइवर कनेक्टर का combination one eight eight one two eight eight two three six six three four four nine nine seven seven four two two four, अगर आपका ये कॉम्बिनेशन है और आपके पास नंबर छः नहीं है, दोनों चीज़ें हैं, I can give you in the writing your relationship sector is very very weak. शादी हो नहीं रही, शादी हो रही है तो टूट रही है, राइट? और अगर सब कुछ ठीक है तो संतान नहीं हो पर you are not enjoying your marital bliss. अगर आपकी दोनों चीज़ें आ जाएं तो
निकालना पड़ा, निकालो भैया ड्राइवर कंडक्टर अपना। तुम पहले मैं सोचा था कि ड्राइवर कंडक्टर से बड़ा होना चाहिए, क्योंकि ड्राइवर का ज़्यादा काम होता है, कंडक्टर छोटा ही काम करता है। बाद में समझ में आया कि नहीं ऐसा नहीं है।
नहीं तो नहीं नहीं दोनों का समझ से बैठना चाहिए ना। अब ड्राइवर तो गाड़ी चला रहा है और और कंडक्टर सीटी मार ही नहीं रहा, टिकट बांट नहीं रहा, तो दुगड़ा गॉड गाड़ी दौड़ाओ जितनी दौड़ानी, पैसे तो आने, पैसे तो एक्सीडेंट हो जाएगा आप।
हाँ, कंडक्टर थोड़ा मदद करेगा साथ में। हाँ, एक्सीडेंट हो जाएगा। हाँ,
सो छः नंबर को आप एक्टिवेट कीजिए, जैसे मैंने अभी बोला है, फ्राइडे वाले दिन स्विचेस का दान दीजिए और आप घड़ी पहनिए, आपका मनी सेक्टर, आपका रिलेशनशिप सेक्टर दोनों इंप्रूव हो जाएंगे।
और हेल्थ
हेल्थ के लिए आपको कॉन्फ़िगरेशन बताता हूँ, वो अलग है।
वो अलग है,
आप अपना बर्थ चार्ट सामने रखिए, अगर आपके बर्थ चार्ट के अंदर मल्टीपल सेवन्स आ रहे हैं, मल्टीपल का मतलब एक से ज़्यादा, दो बार तीन बार आ रहा है, आपका हेल्थ सेक्टर एक्लिप्स हो जाएगा। एक्लिप्स हो गया है, हुआ ख़राब कि नहीं हुआ है डिपेंड करता है, ढक गया है, वो थोड़ा सा ख़राब रहेगा।
ढक गया है।
उधर से आपका ड्राइवर कनेक्टर का कॉम्बिनेशन जो मैंने अभी आपको बताया, one eight eight one two eight eight two three six six three four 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 two two four nine nine seven seven, अगर आपका इस तरह का कॉम्बिनेशन बैठ जाए, इधर से आपका मल्टीपल सेवन आ जाए, आपको तो डॉक्टर हॉस्पिटल के चक्कर आपको काटने ही पड़ेंगे, आप बच नहीं सकते उससे।
तो गेम ओवर।
इंप्रूव कैसे करें?
देखो भाई, मानो मत जानो। अच्छा, निकाल निकाल के बताना और कमेंट बॉक्स में बताना मेरे को भाई कि ठीक आ रहा नहीं आ रहा, थोड़ा बाकी लोग को भी वैलिडेशन मिल जाएगा। नीचे आओ, पढ़ो पढ़ो सारे कमेंट पढ़ो एक दूसरे के, किस किस का ठीक निकल के आया है।
अब इंप्रूव कैसे करना है? दो चीज़ें कीजिए। गायत्री मंत्र का आप चैंट कीजिए, गायत्री मंत्र सबको पता है। गायत्री यंत्र आप धारण कर लीजिए, पैसे तो लग नहीं रहे, समय तो लग नहीं रहा आपका, और वैसे भी डॉक्टर के पास तो पैसे खर्च कर ही चुके हैं ना, ये भाई तो कुछ मांग भी नहीं रहा आपसे। अगर आप गायत्री मंत्र, गायत्री यंत्र का आप थोड़ा सा धारण करते हैं, come to me after year, आपकी बॉडी भी अच्छी होगी, आपका पैसा भी कम खर्च होगा और लाइफ बड़ी ही ब्लिसफुल होगी। तो ये तीन चीज़ों को आप इंप्रूव कर लीजिए, हो जाएगी बल्ले बल्ले। और अगर आप स्पिरिचुअलिटी की बात कर रहे हैं,
आध्यात्मिकता कैसे प्राप्त होगी, स्पिरिचुअलिटी कैसे प्राप्त होगी?
पहली बात स्पिरिचुअलिटी की ज़रूरत ही नहीं है किसी को मेरे हिसाब से, क्योंकि किसी ने पूछी नहीं मेरे से आज तक, ज़रूरत ही नहीं है। क्योंकि आदमी धन से भरता नहीं, रिलेशनशिप सफ़र कर रहे हैं। जब ये तीनों चीज़ों की प्राप्ति हो जाती है ना विवेक जी, तब स्पिरिचुअलिटी का कुछ जागती है आपके अंदर। अगर ये तीन चीज़ों में एक भी चीज़ आपकी अधूरी है, you can not think of spirituality. And my golden statement is you can not choose spirituality. आप स्पिरिचुअलिटी चूज कर ही नहीं सकते। It is the God which chooses you for the spirituality. परमात्मा आपको चुनेंगे स्पिरिचुअलिटी के लिए, आप स्पिरिचुअलिटी नहीं चुन सकते। That is my belief. You may agree, you may not agree. अगर आपके बर्थ चार्ट में नंबर तीन, अगर आपके बर्थ चार्ट में नंबर सेवन, अगर ये दोनों नंबर हैं, देर आर चांसेस कि किसी जन्म में, शायद किसी जन्म में आपको स्पिरिचुअलिटी के लिए परमात्मा चुन ले। और मेरा स्पिरिचुअल मास्टर कहता है स्पिरिचुअलिटी एक जन्म की यात्रा है ही नहीं, एक जन्म की यात्रा नहीं है, ये जन्मों जन्मों की यात्रा है। किस जन्म में परमात्मा आपको चुनेंगे स्पिरिचुअलिटी के लिए, ये आपकी चॉइस ही नहीं हो सकती। तो किस जन्म में चुनने कुछ पता नहीं है। तो आप स्पिरिचुअलिटी मत चुनिए, उसने चुनना होगा तो आपको चुन लेगा।
बहुत खूब, बहुत खूब। नंबर्स के धुरंधर हैं आप अरविंद जी। मतलब आज
नहीं, अभी मैं स्टूडेंट हूँ, अभी धुरंधर नहीं बना, अभी स्टूडेंट हूँ मैं और स्टूडेंट ही बनना चाहता हूँ। I I want to be good student in numerology.
Loved your विनम्रता, this is so nice. इस डिजिटल वर्ल्ड में आप डिजिट्स के साथ खेलकर लोगों के दिन बदल देते हैं। आजकल लोगों को ना डेट्स याद रहती है, ना आईफोन के नंबर याद रहते हैं, लेकिन ये पॉडकास्ट देखने के बाद आपके नंबर्स पे मुझे उम्मीद है वो पूरा ध्यान देंगे। कमेंट बॉक्स में बताएंगे अपना अपना चार्ट बना के। इतना करो भाई, चार्ट बना के बताओ कि भाई कौन सी वाली लाइन आ रही है आपकी। मेरी तो दो लाइनें आ गई हैं तीन में से, <laughs> तो थोड़ा उत्साह बढ़ गया।
आपको पता नहीं है विवेक जी, आपकी डेट ऑफ बर्थ कितनी पावरफुल है, ये आपको आइडिया नहीं इस बात का, मैं बता दूं।
हम्म, जी चलो, माँ बाप को धन्यवाद करते हैं, भगवान को धन्यवाद करते हैं, है कि नहीं है?
<laughs> भगवान को धन्यवाद दीजिए क्योंकि आपकी डेट ऑफ बर्थ आपने थोड़ी चुनी होगी।
हाँ नहीं, हमने नहीं सुने।
It was not a choice.
हाँ जी, हाँ जी।
Maybe अगर आप ऐसा कहते, मेरी तो ऐसी मान्यता नहीं है कि पिछले जन्म में कुछ अच्छे कर्म किए थे, मेरी ऐसी कोई मान्यता नहीं है। ये तो परमात्मा की कोई अनुकंपा, कोई प्रसाद बरसा होगा, मनुष्य जन्म हुआ है। मैं नहीं कुछ ऐसा क्रेडिट देता हूँ कि पिछले जन्म में अच्छे कर्म किए होंगे, मेरी ऐसी कोई मान्यता नहीं। बट अगर आप मानते हैं तो शायद इस जन्म में जो आपको ये डेट ऑफ बर्थ मिली है, one of the best date of birth मिली है। घड़ी ज़रूर पहनिएगा नंबर छः को एक्टिवेट करने के लिए। That is a golden statement मैं दे रहा हूँ, ये उम्र में बहुत बड़ा हूँ आपसे मैं। You will always remember my this golden advice.
और साथ में एक और आशीर्वाद दीजिए कि आज से अगर हमें सफलता मिले तो हम उस सफलता को लोगों तक बांट सकें, लोगों की मदद कर सकें, सेवा की भावना बनाए रखें, आप ही की तरह विनम्र बने रहें।
<laughs> आशीर्वाद नहीं। <laughs>
जैसे आपने बोला कि लाइफ लॉन्ग स्टूडेंट रहना चाहता हूँ, हम भी ऐसे रहें और इस तरह लोगों की लाइफ पे इम्पैक्ट देते रहें। आपका ये पॉडकास्ट देखने के बाद आपकी बातों पर, आपके नंबर्स पर लोग ध्यान देंगे। हमारे साथ जुड़ने के लिए हृदय की गहराई से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you guys, thank you जी।
जाने से पहले कुछ कह दूं? जाने से पहले जाने से पहले मैं दो लाइनें बोलना चाहता हूं जो मेरे हृदय के बड़ी करीब है, हो सकता है कि ऑडियंस को दिल पे लग जाएं।
हाँ हाँ, जरूर जरूर।
मंदिर गए, मस्जिद गए और पीरों फकीरों से मिले। लोग मंदिर, मस्जिद, पीर, फकीर, पंडित, ज्योतिष, बाबा, अरविंद सूद इनके चक्कर में पड़े रहते, होता कुछ नहीं इनका, राइट, होता कुछ भी नहीं है। तो कहते हैं मंदिर गए, मस्जिद गए और पीरों फकीरों से मिले, एक तुझको पाने के लिए क्या क्या ना किया और क्या क्या ना हुआ। आपके अंदर परमात्मा ने वो गुण दिए हैं, वो पावर दी है। जैसे एक हिरण होता है ना, मर जाता है, उस कस्तूरी के लिए जहाँ से सुगंध आती है, पता नहीं चलता, उसको ढूंढता रहता है, ढूंढता रहता है, ढूंढता रहता है और अंत में मर जाता है। जंगल जंगल ढूंढ रहा है मृग अपनी कस्तूरी को, कितना मुश्किल है तय करना खुद से खुद की दूरी को। तो अगर इन नंबरों को समझेंगे तो आप अपनी दूरी तय कर लेंगे और खुद की पहचान कर लेंगे। जिस दिन आप अपनी पहचान कर लेंगे तो Numerology आपके काम आएगी, वरना मानो तो गंगा माँ, ना मानो तो फिर बहता पानी।
<laughs> Lovely, fantastic guys, thank you.
<laughs>